कि नमस्कार साथ हो बहुत-बहुत स्वागत है अपका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं तो फटा-फट जूड़ जाए सेशन की शुरुआत करते हैं और आज का जो करेंट पढ़ा दीजे तो बिल्कुल उसी चीज को लेकर के आपके सामने हैं और आपके जो कौन से कौन से मन्त का पर्टिकुलर है बांकि हर चीज आपको कोश्चन के साथ ही समझ में आ जाएगी और बहुत ही चुनिंदा कोश्चन है यहां पर नेशनल इंटेनेशनल करेंट कि एक दम दिक्कत ही खत्म हो जाएगा उसके बाद बचा जो विहार करेंट फेर उसके मैं आपको पीडिएप दे दूगी तो आप उसे आराम से वहां पर भी पढ़ सकते हैं क्योंकि मैंने आल्यडी पहले कुछ ताइम पहले ही मैंने उसे पढ़ाया है दस दिन कुछ तो सूरज की तरह जलना भी सीखो जब तक आप परिश्रम नहीं करेंगे तो फल्क इक्षा बिल्कुल मत करिए गाउगा जी तो शेश्चिं की शुरुआद करते हुए आपके पहले कौश्चन पे आंगे आते हैं और उससे पहले जिनके भी पास अप्लिकेशन नहीं है सुबर साथ बजे तो उसमें भी प्रिजन्स अपनी दिखाई है पहला कोशन आपके सामने है कि निम्रकित में से किस दिन बिश्व मलेरिया दिवश मनाया जाता है बताओ कि गुद मॉर्निंग सर्वेश मंजीत विकाश रूपा कुमार गनेश संतोष बहुत-बहुत स्वागत है बलकुल तो बिश्व मलेरिया दिवश्का मनाते हैं पहला ही कमेंट उट पर टांग यह सब बाते मत बोला करो मुझे अजीब सा लगता है यह सब मत बोला करो हमेशा एक टीचर और स्टूरेंट की जो डिगनेटी होती है उसे मिंटेन किया करें है आप अगर दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं तो अपने लिए भी मत जंग जारी जंग जारी है और सी आंसर देते हुए एकदम सही है कि आपका 25 अप्रेल को मनाते हैं विश्व मलेरिया दिवश हम मनाते हैं आंगे देखो अगला कूश्चन है और ऐसे टीवी को लेकर के भी काफी मुद्दा छिड़ा हुआ है तो टीवी के लिए अगर देख अगला कूश्चन है कि सुदान से भारतियों को सुरक्षित लाने के लिए कौन सा ऑप्रेशन शुरू किया गया है तो सुदान से भारतियों को लाने के लिए सुरक्षित ये कौन सा ऑप्रेशन शुरू किया गया है ऑप्रेशन गंगा का वेरी यमुना या फिर आपका कृ कर देना चाहिए तो उसके लिए मैं बहुत बिलीब करती हूं अगर इसलिए मैंने पहले बार कहा कि टेकर ब्लॉक करना सुलूशन नहीं हमेशा अपने आप पे काम करना चाहिए ऐसे करके यह पूरे 6 महीने का पूरा कवर 6 महीने इसमें तो ऑपरेशन कौन से शुरू किया ग तुर्किये से भारतियों को वापस लाने के लिए शुरू किया था और पूराने हिस्ट्री का अभी ब्लू स्टार चर्चा में था क्यूंकि हमने इंद्रा गांधी जी की जहनती सेलिब्रेट की है अगला कोशन है कि कोप इंडिया नामक अभ्यास का कौन सा संस्क्रा नाज व्यां इंडिया के बीच में होती है कोप इंडिया भारत और अमेरीका की बीच में होती है कौन से अधिशन आपके कूप इंडिया की बात करें तो इस यह आपका इदीशन था तो और यह होती हिसन O भारत और अमेरिका के बीश में ठीक है अगला देखें और मिलिटरिक से साइज का नाम यहां पर युद्धा भ्याश है इसको कन्फ्यूज मत हो ना अगला है कि सकीरा सकीरा को बिलबोर्ड की पहली लेटन वुमन अब दा यह का वॉट दिया जाएगा सकीरा किस देश से रिल पहली लेटन वुमन अब दा यह का वॉट दिया गया कहां की है यह तो यह आपके कोलंबिया से वसी कूशन आप सकते हैं अगर चाहें तो वैसे सायद यह कूशन पूछें अगला कूशन है कि किस राज में पहले डिजिटल साइंस पार्क का सिलान्याश किया गया है तो कहा तरी आपके राजस्थान ऐसी आपका डिजिटल साइंस पार्क है कि आपके पहला मिलोडल लावब रॉपन हुआ आपके असाम में अपर राजस्थान में और यह वाला पर बिजिटल साइंस कहां पर शुरू हुआ तो यह शुरू हुआ है आपके केरल में कहां पे हुआ आपके केरल में रिलेट करते हूँ चलेगा कोशन ऐसी याद होते हैं इनका कोई मंत्र नहीं है हाना आंगे देखें अग्ला है रेमन मैकसे से पुरुषकार मोस्ट इंपॉर्टन कोशन है यह कोशन पूछा जा सकता है इसके बहुत सारे चांस हैं हना जित्ता ले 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 तो रेमेन मेकसे से पुरुषकार किसे दिया गया है नरत्नमोदी दलाई लामा आपके मैल्वन मैकरोन या फिर आपके द्रॉपदी मुर्मो जी बताएं हाँ बहुत अच्छे मोगो तो रिम्न मैक्सी से पुरुषकार किसे दिया गया है एकदम सही आंसर आपका दलाई लामा दलाई लामा और जस्टन टूडू ने मिलकर के कौन सी किताब लिखी अभी हाली में बताओ इसके अलावा दलाई लामा है कौन तो दलाई लामा यह आपकी बहुत अधात में गुरू है तिबतन छेतर से समधित हैं लेकिन रहते हमारे भारत में हैं हाला आगे देखिए अगले कुछ चनिक नियुकित में से किसके द्वारा भी हाली में मिलेट पर एक रिपोर्ट जारी मानते हैं और यह आपका बाजरा है बाजरे के प्रोडक्शन भारत नंबर वन भारत में भी कौन-कौन से राज खास करके करनाटक और केरल यहां पर बहुत ज्यादा मिलेट होता है तो इसमें आपके मिलेट पर एक रिपोर्ट किसे जारी की है रिपोर्ट जारी की गई है है आयोग ने और निती आयोग यह हो गया आपका टेंग इसके लावा आपके मिलेट मिलेट की ग्लोबल ब्रेंड मिस्टिकौन है उनका नाम है लहरी बाइब आगे अगला अगला है आपका को ठीक है है थाह से अगाले में गौल्ड में परियवरन पुरुशकार दिया गया पता नहीं क्या हुआ अभी तक थोड़ा रिलाक्स था चायो पी किया एक दम लगना था ठीक है बोलना शुरू किया सर्दा शुरू कर जब भी बहुत अच्छे मौमु सुमन के बेरी बहुत अच्छे सेश़्ेय कर दो चला तो परियवरण परुषकर कहां की है तो यह ब्राजील की अब राजील को सापो का देश कहते हैं अगला है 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 थेस्टिबल किस सराज में हरिटेज फेस्टिबल तो कहां पर मनाते हम हरिटेज फेस्टिबल 2023 और ओडिशा गोगा बिहार या फिर आपके गुज्रात ब्लैक कॉफी पी लें अब क्लाक खत्म होने बाद ही देखें क्या होता है हाँ यह हो सकता है कि सर्दी लग गई हो सम्तिंग कुछ ऐसा हम तो हरिटेज फेस्टिबल इसकी शुरुआत कहां पर हुई है तो वैसे काफी टाइम से मनारा मनाया जा रहा है और यह आपका गोवा अभी 54 जो नंबर का फिल्म फेस्टिबल है वो भी आपके गोवा में ही आयुजित किया गया था गोवा से लगातार करिंट फेर लग आत शु lmf Senior लाउड दोजार टीस में सरसेष्ट अभीनेता का और किसे मिला है तो अबीनेता कि दौपे चुने कहें हैं राचकुमार राजी ठीक है राजकुमार राजी और इसमेना बहुत कनफूजन होगी इसलिए ही जो शिक्स्तिएट अडीशन है फिल्म फियर अवाट का इसको जरूर ध्यान रखेगा अगर इनसे कुछ याद ना है तो मेरी साधी में जरूर आना वो मूवी थी ना इनकी बस वही याद के लिजेगा ठुकरा कि मेरा प्यार इंतकाम देखेगी हाँ जी बस यहीं पर इंतकाम दिखाना आंगे चलो अगला कोशन ने किताब किसके द्वारा लिखी गई है यह किताब अच्छी है पूछी जा सकती है तो किताब किसने लिखी किसने लिखी अपना अपना नाम नहीं लिख रहा है बताओ किताब लिखे आपके ससी सेखर जी ने ठीक है ससी सेखर ने किताब लिखिए अगला देखें आईशमान भारत दिवश अभी तक आपने कार्ट देखा था आईशमान कार्ड योजना शुरू कर रहे हैं और इसके त्रू क्या होगा कि जितने भी मनीज हैं उनका जो डाटा ह हो और डॉक्ट्रों के लिए वर नेशन वर रिजिस्टेशन योजना की शुरूआत हो तो अगर प्रतेग वर्ष किस दिन विश तर पर बिश्व तूना देवश मनाते हैं अब आपको लग रहोगे को बड़ा सिंपल साय क्यों ही इसको पढ़ना है लेकिन ये कोशन पूछा जा चुका है विश्व टूना दिवश आपके एकजाम में आ चुका है चाहे वह नेशनल लेवल का ही क्यों नहीं पूछा है तूना एक मचली है जिसकी लगातार मतब धीरे-धी या जाति इसके खत्म होनी के गगार में तूसे बचाने के लिए टूना दिवश मनाते हैं हाँ जी आओ नहीं के एक बार रीच्ट करना उसको हाँ ना हाँ अलू अर्जुनवाला दूसरा ऊशन है तो विश्व टूना दिवश कम मनाते हैं हम मनाते हैं आपके 2 मई को ठीक ह मैंने कल आपके क्लास में कोशन करवाया था अब ठीक है अब फिर से बार देखिए यहां पे अगर हम वर्ल्ड प्रस फीडम इंडक्स की बात करें तो मदब की क्या कहते हैं कुछ संस्था है जो कि रिपोर्ट बताया जाता है कि किस दैश में कितनी लिवर्टी है आपके प्रस को लेकर के समाचार पत्रों के प्रकाशन को लेकर कि कि वहां पर कैसी-कैसी न्यूज़ जा सकती है यह फिर कितनी गोंच लिबटी दे ती है यहां पर आपके नावे ठीक ह स्वीडन और डेनमार्क ये पहले ये पहले पहले टॉप फ्री में शामिल है भारत की रैंकिंग की बात करें तो भारत हमारा 161 नंबर पे है 161 लास्ट टेम दोजाट बाइस में भारत की रैंकिंग 150 वी थी तो टोटल कितने देश होते हैं 180 देशों का यहां पर परिक्षण किया जाते है फिर 181 यह रखा जाता है दियान रिखिएगा लास्ट में आपका साउथ हो रहा तीक आंगे देखो अगला है आपका कि मैंट्रीड ओपन 232 का खिताब किसने जीता है तो मैंट्रीड ओपन किसन से कुछ भी आरे बढ़ी नहीं है जब भी रिपोर्ट इंडेक्स में आप घटते क्रम में देखेंगे ना तो घटते क्रम में संख्या अच्छी मानी जाती है यही अगर हमारी संख्या आठवी नौमी दसवी होती तो हमें एक अच्छी कंडिशन में रखा जाता अब 180 देशो यह जीता है कारलो सलकराज ने ठीक है कार्लो सलकराज ने और अमेठिट ओपन किस शारण्स कीर से संबंडित है बता थो हिए अगला कुशुन पूर्मू हम द्रापधी मार्मू उनका जो सफर वो कैसा रहा है तो राष्ट द्रॉपदी मुर्मू फ्रॉम ट्राइबल हिंटर लेंड टू राइसीना हिर्स यह किताब किसे लिखी है आप भी हैसा करो तो यह किताब किसे लिखी है इसे किताब लिखी है कस्तूरी रेने ऐसे किताब अजटि योगी अदितनाथ जी के उपर लिखी है अगला कूशन है कि राष्टी समारक घोशित करना तुंगनाथ मंदर को हाली में राष्टी समारक घोशित किया गया है किस राज में पढ़ता है पता है तो ापका तूंगनात मंदिर अमें किस देश ने यह उमीद से बाहर का कोशन है बिना सोचे आप इसका अंसर करेंगे तो गलत हो जाएगा ऐसे तो साथ प्रतिशाथ मात्र में देशों की सूची में भारत किस नंबर पे हैं तो भारत हमारा पहले नंबर पे हैं यहां पे सबसे ज़्यादा मात्र में कि उदर देखी गई है तो इसको ध्यान रखेगा थिक आगे चलो अगला कोशन में इंडिया सेवेंटीफाइफ येर्स आफ बिजनेस एंड इंटरप्राइज इसके लेखा कौन है और हर एक पर्टिकुलर कोश्चन अपने आप में बहुत यूनिक है थोड़ा सा केफूल होके लास तक बने रहना है और पीडियाफ में बिहार करेंट फेके अलग से अप्लोट कर दूंगी परिशान मत होएगा और यहां पे जो बच्चे होंगे बीच में कहीं जा करके मैं अब की पीडियेफ फोड़े टाइंम के लिए यहां पे आपकी डूप कट्ति और यहां पे आपके पास बूड़ाइशन पर आपके पास होते हैं अगला कुछ है अरब लीग का सदश कौन बना है अभी हाली में तो इरान सीरिया यमन या फिर आपका जॉर्डन ठीक है जॉर्डन क्या लगता है वसे जॉर्डन बड़ा खतरनाक नाम लग रहा ना अगला देखो अगला कुछन है कि लॉर्डन से लॉर्डन बनाया गया है अगला देखो कि लॉर्डा की लॉर्डन की गॉर्मर ने यह खिताब इनको दिया तूज लॉर्डन की गौर्मर ने ये खिताब इनको दिया थे था और झिया क्यों था क्योंकि फीफा बशुकब 2013 में दोसारटेशन कि अगला कुषिन के 222 सूरी यदाख लिस्ट की की सूची में सस्थी क्या गेटन को टेंटाटीव के मैं शामिल किया गया है लिस्ट से बाहर है और वह यद्ध शुका है ठीक है कहें कहां पर है तो यह पढ़ता आपके पश्री मंगाल में और इसके स्थापना की थी रविनाथ टैगोर ने ठीक है रविनाथ टैगोर ने अगला देखो यह कोशन भी इंपॉर्टेंट होगा यह अभी तक वर्ल्ड हेटे साइट की लिस्ट की बात करें तो 42-43 करीब पूरी भारत में ऐसे प्लेसे हैं जिनको शामिल किया जा चुका है अगला है आपका कि वर्तमान में हरित पत्तर निद्शान निर्देश 2023 में हरित सागर का शुमारम किसने किय है बताओ पता देंगे पीडियाफ कैसे मिलेगा पहले पढ़ लो तो हरित सागर का शुबारम किसे किया है किसे किया है हाजी है हां तो यहां पर हमारे जो पोट परिवहन जलमार्ख जहाज रानी मंत्री है आपके सवनन सोने वालती इन्हों नहीं किया है यह हमारी ब्लू को आगे लिखे जाना चाहते है इसके लिए अगला कुछ अग्ला क्योंगा इंडियन मेट्रोपॉलिस इसके किसे लिखी और है एक चीज़ और जैसे किताब का पूरा नाम लिखा हुआ यहां पर अगर आपको इस किताब का इतना भी देखने मिले तो भी आपको आंसर टिक करना होगा क्योंकि कितना ही पोश्चन सबसे ज़्यादा लिया जाता एक्जामनर के द्वारा अब वो चार लाइन का आपका पूरा आंसर ने लिखेंगे इसलिए छोटी-छोटी बातों पर ध्यान रखा करिए ठीक है तो किताब किस से लिखी है इस किताब के लेखा किया अगर पूरी दुनिया की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा किस देश के नगरिक स्रीलंका जाना पूसंद करते हैं तो इसमें आपके करीब सबसे ज़्यादा टॉप भारती थे जो कि श्रीलंका की परेवर्टन मदब की परेटन को बढ़ावा देते हैं ठीक है आंगे देखो अगला कूश ने किनमकित मैंसे किस देश को मार्की 2027 मेंस बास्केट बॉल्ड कप के लिए मिजबान चुना गया है तो यह मेंस बास्के अगर आपने सारी प्रोसेस कंप्लीट की है तो आपके पास मेल आया होगा अगर नहीं आए तो आप अड़्डा को मेल कर दीजाए आपकी प्रॉब्म सौल्व हो जाएगी हाँ 127 मेंस बास्केट बॉल कप का मिजबान कौन सा देश बनना है तो यहä देश्छ आपका कतर ऐसी फीफा वूल कप भी आपसे काफी बार जा सकता है कि 2000 के कहते हैं 24 में कहां पे होगा नई 26 में होगा उसके बाद हर 4 साल में आज़ीड क्या जाता है उनकी मिजबान देश पूछे जाते हैं यहां जेदे को अगले की आइपर के इतिहास सब्सेटेज अर्द सतक बनाने का इतिहास किसके पास है तो आई पील अभी मार्च में ही खत्म हुआ ये और इस बार चिन्नाई सूपर किंग ने जोड़दार जीत हाशिल की है और अब मुंबाई चिन्नाई की जो टीमें हैं वो लगातार पांच-पांच बार खिताब जीतने वाली दो टीमें बन गए हैं आगे देखो अगला है भारतव द्वारा पहली बार भौति की भौति की संगहाई सहयोग संगठन जिसे हम शौट फॉर्म में एसीओ कहते हैं ठीक है संगहाई कॉपरेशन ओगनाइजेशन स्टार्टप फोरम की मिजवानी किस सहर में की जाएगी तो एससीओ के स्टार्ट फूरम की मिजबानी कौन सा सहर कर रहा है यह कर रहा है आपका नई दिली ठीक है नई दिली और अभी रिसेंटली दो-तीन महिने से लगातार चर्चा में आपका नई दिली हाना जब से करी comprendtee कि नदेख़ें हैं तब ट्व raped का में बनाएं तो ट्व इंडार चुका है वहाँ लोगो था ट्विटर का पहले उर्थी जिड़िया थी ब्लू कि अब बने रदा लिदा हो अमालिक कौन है तो उनका नाम है एलन मश्क ठीक है एलन मश्क इसके पहले सीओ की रूप में एक कुट्टे एक डॉक की एक डॉक को एक पॉइंट किया गया था जिसका नाम था फ्लॉकी अब राम जाने क्या करना चाहते हो है की नहीं आंगे देखो हाँ जी अगला कोशन ने बिश्व प्रवाशी पक्षी दिवश कम मनाया जाता है कम मनाते हैं बिश्व प्रवाशी पक्षी दिवश आप किसी भी किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं यह आपका जो क्लास है वो आपको हेल्प करेगा करेंट किसी के लिए नहीं चेंज हो हाँ हाँ पीडियाप देंगे आपको देंगे परिशान हो आंसर बताओ पहले क्लास अटिन करो क्योंकि आपके लिए प्यार्थ होगी पीडियाप से आपको खुद पता होगा आत्मा में हाथ रखके आप सूच लिजेगा पीडियाप से बच्चे डाउनलोड कर लेते हैं कि उनकी मन में सट्टिस्वेक्शन रतारिक कंटेंट है हमारे पास पढ़ लेंगे लेकिन पढ़ते नहीं है अगर आप यहां पे हैं तो आप पर्टिकुलर पर परसन के हिसाफ से यहां पर पार्टिसपेशन दिखाए अगर आपका हाथ नहीं चलेगा यकीन मानिए आपका द 13 मई को ठीक है 13 मई को ऐसे कोशन जरूर जरूर आते हैं परिशान करने के लिए अगला देखो अगला है कि गूची की पहली इंडियन ग्लोबल ब्रेंड अंबस्टर कौन बनी है तो अभी तक भारत के तहास में किसी भी महिला भिनेत्री को या फिर महिला को गूची की सबको याद होगा मुझे उम्मीध है इसा नहीं याद होगा गलत बात है तो तिराशवी ग्रेंड मास्टर है आपके अधित्य सामनता ठीक है इसके लावा ब्यासिवी कौन है तो ब्यासिवी का नाम क्या है बताओ जी ब्यासिवी ग्रेंड मास्टर कौन बने है ए और बी ठीक है जिन का इस गलत होगा कान पकड़ के बैठेंगे ये गलत बात हो तो आएसी छोटी-छोटी चीज़े याद नह पूरुशटे गरेंड मास्टर की संख्या हो चुकी है लाव एटी-थी जिनमे है में से 82 में आपके वी प्रनीत ठीक है में शवी करा अगला तो एक अगला कुश्चन है की सी विय का वहां को तो यहाँ पर से बहुब एक निदेशक बने हैं प्रवीड सूध। ठीक है प्रवीड सूध। प्रविड सूध। टीक है इनका नाम धान रखेगा क्योंकि काफी जिगे जब आप वहां पर नाम दूसरा दिया जाएगा और यहां पर नाम दूसरा है तो यह अपडेटेटेड है इनका नाम जरूर जरूर धान रखेगा जब भी आपकी पुलिस काम ठीक से नहीं करती है तो जांच की सारी जम्मेदारी दे जाती है सबसे बड़े स्काइव ब्रिज का उधगाटन किया गया है इसका वाली ब्रिज देखें वैसे कुछ रहता है दम चलना शुरू करते हैं प्राण निकल के हाथ में जाते हैं कितना जीवन अग्दम हलक पहुच जाना वही तो आपके स्काइव ब्रिज शुरू हुआ है तो स्क ऐसी हमारे भारत का एक राज है आपका मडीपूर मडीपूर में आपके जीविन्त रूट ठीक है हाँ जी एक ऐसा पेड़ है जिसने अपनी जड़ो का इस्तेमाल करके ब्रिज का निर्माड किया है ऐसा करके उसको भी ध्यान रखना आंगे चलो अगला कूश्य ने खेल उ इनुवरसिटी गेम 2023 में हुए है आपके उत्तरप्रदेश के लखनों में ठीक है उत्तरप्रदेश के लखनों में और जीता किसने हैं तो साइद पंजाब या जैन यूनिवरसिटी संथिंग पंजाब उन्वरसिटी चंडी गर्ने जीता है अगला कूश्य और हाँ खेलो खेलो इडिया गेम्स के अंटगरत बहुत सारा अलग-अलग गेम होता है जैसे कि फिर खेलो इंडिया उनिवरसिटी में हुता है गों होता है double 000 की जो पैरा खिलाड़ी मतलब की physically disabled खिलाड़ी होते हैं वो participate किया करेंगे इसकी पहली श्रंकला launch होने जा रही है हना कहां पे तो नई दिल्ली में खेलने जाने शुरुआत होगी अगला देखो अगला g7 g7 का अयोजन किया जा रहा है कहां पर होई है g7 की meeting और जी 20 बनने से पहले वो जी 7 था जी 20 कंट्री का निर्माड की और अब जी 20 हो चुगी है स tới है जिसे हम आफ्र atenção कहते हैं ध्यान देखेगा g22 कोशन fix आएगा आगे चलो अज सैशन को शियर करते हो चलना है हाँ जी वेरी गुड तो जी सेवन सम्मेलन कहां पर हुआ है है बाहर तो हिस्ट्री से कोषन straighten करके कोष्ण देखऊंग तो जी सावन पहां पर हुआ है तो यह हुआ है आपके यह बाण इसको द्यां रखना आंगी चलो अंत्रास्ति जय विवट्ता दिवश्ट ये कोशन मैने जानबूश करता इक कोशन पूछा जाता है तो अंतरास्ति जा भूष्टा दिवश्ट तो बाई यह डायवसटी डे हम कम मनाते हैं हाजी बिल्ली में ऑकि-बिली यह यह याद रहेगा मुझे हाजी यह लग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं आंगे चलो कनारा किस ने दिया मैंने मैंने दिया है तो राश्टी जैबीता दिवश किस ने दिया सरी कम मना जाता है तो मनाते हैं 22 माई को कुछिन इंपोर्टन ध्यान रखेगा आंगे चलो अगला है टाइगर सार्क टाइगर सार्क चालिस नामक नौसिना भ्यास बांगलादेश और किस देश के बीच में शुरू हुआ है अब राम जाने कौन-कौन से साक टैंक खोलेंगे तो सार्क टाइगर सार्क 40 यह भारत और किस देश के बीच में सरी बांगलादेश और किस देश के बी पुरुषकार जीता है तो 2023 का अंतराश्टी बुकर पुरुषकार चाहे वह आपका ब्यास सम्मान हो जैसी भी पुरुषकार उसाहित अकैद्मी अवार्ड हो बड़ी इंपॉर्टेंट होते हैं अगर पूछे गए तो फिर एक नंबर फिक्स करके जाते हैं इस पर जरूर ज देखें हैं सची आंगे चलो अगला कुशन है कि सोल भी आई पर फाइनल मैच किस तीम ने जीती हैं सबको याद होगा हमारी चन्नाई सूपर के ठीक है चन्नाई सूपर के अगला देखिए रात में हमको 10 बचे सो जाने की आदत है लेकिन जब यह मैच चल रहा था उस दिन अगला कुश ने केंदरी सतरकता रूप में किसकी न्यूकति हुई है तो सीवी सीजें सेंटरल विजलांस कंमिशन कहते हैं केंदरी सतर्कता रूप को यह मारकेट में बजार नियंतर का काम करता है अगला कोशन है रिंग साइड ये किताब भी इंप्वाटन्ट होगी पूछी जा सकती है कि डॉक्टर विजे दर्दा जी ने एक किताब लिखे जिसका नाम है रिंग साइड इस किताब का विमोचन किस ने किया है किस ने किया इस किताब को पॉब्लिक किस ने किया पॉब्लिस किस ने किया हाँ जी जनता के सामने कौन लेकिया है तो इनका नाम है ससी थरूर जी ठीक है ससी थरूर जी ससी थरूर जी के किताब बड़ी चर्चा में इस ताइम पर उसका नाम है अमबेडिकर अलाइफ ठीक है ह जूनियर एशिया कब का खिताब किसे जीता है भारत पाकिस्तान उमान या फिर नेपाल किसे जीता है ओकी बहुत अच्छे वेरी गुड तो क्या आज हम लोग अपना टागेट डिसाइड कर सकते हैं कि आज हमें कितना रहना है यहां पे मैं यहां पे हूँ लगातार तीन घं हैं सबकी अपनी जिम्मेदारी होगी क्लास को आंगे ले जाने की और मेरे साथ बने रहने की ने तो आपका मोटिवेशन डाउन होगा मेरा तो भाई है ना तो जूनियर एशिया कब 2023 का खिताब जीता हमारे भारत ने हमारे भारत ने इसको धान रिखेगा ठीक यह कोशन इ लिए तो पूरे बिश्युका एक एक मात्र ऐसा देश हमारा भारत जिसने ओटीटी प्लेट फॉर्म ऐसे जो नेट्फिलिक्स एमाजॉन और आप मैक्स मैक्स प्लेयर यह सारी चीजे देखते हैं जहां से नेट्फिक्स वगएर जहां से भी वगएर देखते हैं उन सभी को फीर कूछ सेकुंद सम्तीं कुछ का एक चलाना होगा उनके अनिवार किया है कि आपको बताना होगा कि तमाकु खाने से कैंसर होता है तो यह है आपका उती प्लेटफर्म ठाव्म ठीक है आके देखो अगला कूश्य ने कि SEO आपके संगाई कोपरेशन ओगनाइजेशन के बात चल रही है SEO के राष्टा ध्यक्ष के 22 सिखर सम्मेलन के ध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी किसने की है SEO के राष्टा ध्यक्षों की 22 सम्मेलन के ध्यक्षता हाजी किसने की है कि बहुत अच्छे तो यह अध्यक्ष्टा किसके द्वारा की गई यह की है नरेंद्र मोदी जी ने इसका यह ध्यान रखिएगा आंगे देखो अगला कुश अने कि हेलिकॉप्टर मतब की एशिया में पहली बार किस देश ने हेलिकॉप्टर ऊडान के लिए नैविगेशन तकनिक का प्रेयोक किया है किस देश ने किया है तंबाकू से कैंसर होता है हना है थो हिलिकप्टर रोडान के लिए नैविगेशन तक्निक की शुरुआत किसने की है तो या की है हमारे भारत ने थिक है हमारे भारत More बश्वन कुilotी है जैसे आपने वहर सारी विब्रों में देखा होगा ने एक सिस्टम दिखाते हैं कंप्यूटर के अंदर एक चोटा सा डाट होता है और ये लेंग लोग स्टर्चर uh यहां पर बताता रहता है कहां पर क्या है कहां पर क्या है हमाँ पास को न टैक कर रहा है कहां से मिसाइल आ रही स्वारी चीजे इन New Never few technique इंतिगता ती है अग्ला देखिए अग्ला कोश्यना है कि अधार का नाम जइ biomाने हो इसका राज मी पथे आप इसका इसलख का नाम चमच करके क्या रखा गया है हां तुम क्या कहते हैं यह पढ़ता आपके महारास्ट में ठीक है हां जी यह पढ़ता आपके महारास्ट में तो महारास्ट के अहिल्या बाई नगर कर दिया जाएगा इसके लावा एक चीज़ और ध्यान रखेगा कि अभी नहीं महारास्ट में आपके छत्रपती संभाजी नगर और आपके उस्मानाबाद का नाम हना इनका नाम चेंज हुआ है आपके औरंगाबाद नाम चेंज हुआ है इनका भी नाम थैन रखेगा अगला कोश्ण नहीं की केंद्री मंत्री जीतनग ने किस राज हाटी में दो देवशीलेवेंटर मासर का upधुगाटन किया है तो भात्रवा प्रेसर को तो जी आई टैग मिला और लवेंडर की आपके पपल क्रांती की शुरुवात हुई यहां पर अगला देखिए अगले कूशन है दपावर आफ वन थॉट्ट के लेखा कौन है बताओ दपावर वन थॉट्ट किसको नाम चेंज करेंगे किसी को नाम चेंज कियरें जरूरत नहीं है बड़या सोच समझ के नाम रखा जाता है इसे थूड़ चेंज करते हैं känग तो यहां पर न जो खेलो इंडिया योथ कीम हुय थे मद्यव प्रदेश में तो पहली बार खिलो इंडिया यूथ केम में आपके कैनो सलालम क्याकिंग कर नोइंग कैनो सलालम या फिर रोईंग की जो प्रतिविता हैं वो शामल की गई थी और उसी के अंतिकत देश की पहली कैनो सलालम मकादमी कहां पर स्थापित हुई है तो इसके स्थापना की गई है अगला देखो राष्टपती द्रौपदी मुर्मु जी को आपके मुर्मु जी को किस देश ने अपना सर्वोचनागरिक सम्मान दिया है तो किस देश का सर्वोचनागरिक सम्मान राष्टपती द्रौपद कि उन्होंने प्रषाद संवाण दे कि आगे भारती भूवग파्श्टन को सब्सक्राइभ नया माहनिदेश या गया है तो भारती माहनिदेश के वीख बात की जाए उन में से एक आपका भारती भूवेग्ञानिक सरविक्षन डिपार्टमेंट फिक अगला देश सबसे व्यूबल भार्ण होने का खिताब किसके पास है तो पूरे भारत देश का सबसे व्यूबल ब्रण कौन बना है यह बना है आपका टाटा गृप टाट कंपनियां उनके अपने मेनेजमेंट और बहतरीन प्रदाशन के लिए टॉप पर चल रही है अभी इस टाइम पर आंगे चलो नालंदा नालंदा किताब के लेखक कौन है यह हमारे जो बिहार की नालंदा उनिवसिटी नालंदा पुरानी उनिवसिटी थी उसके उपर लिखी किताब किसे लिखी है इसके अब है की ने और यह किताब अभी भी मोचित नहीं होगी 2024 में जाकर करके कहीं रिलीज होगी ठीक है नालंदा यह किताब का नाम है आंगे देखो अगला है कि अभी हाली में किस ने अपना नया उपन्यास अजे टु योगी आधित्यनाथ लॉं तो लिखा किसने है किसने लिखा है बहुत बढ़िया यह लिखा है सांतनु गुप्ता ने ठीक है सांतनु गुप्ता ने मुझे लगता है मैंने कहीं मिश्टेक की थी क्या ने ठीक है सांतनु गुप्ता ने लिखा है आंगे देखो उडाई उडाई ये उडाई एक ऐसी संस् कौन बने हैं कौन बने उड़ाइ के नैसीओ कों बने हैं इनका नाम है अमित अगरवाल ठिक हैrod और आपके अधार कोशन अच्छे आते कितने डिजट का होता है अधार कार्ड और सबसे पहले आधार कार्ड रंजना सुन अभने का अवने का अभना था महरास्ट की थी आना उनका ध्यान रखेगा यह रही बात अगला देखो कुछे किन राधिकर अधिवक्ता ने 2023 एकबाल मसीभ पुरुषकार जीता इकबाल मसीभ पुरुषकार अमेरिका की गुर्मन देती है और यह दिया गया है आप के कहते हैं ललिता नत्राजन को अगला देखो अगला कुशने की हाली में प्रकाशित बुस्तक का लाइफ बेल स्पेंड फॉर डिकेट्स इंडिया फॉर उर्एं सर्वीसे यह केताब लिखी है सपीज चंद्रा जी के दौरा कि कैसे वह जब किते इंडियन फॉरें सरविसे में काम तो उनका experience क्या था कैसे कैसे उन्होंने चुनौतियों का सामना किया उसके बाद भारत की जो क्या कहते हैं राजनीती थी फिर रड़नीती उन्होंने कैसे कैसे बढ़ाई यह सारी चीजों पर लिखा है उन्होंने अगला देखो अगला कुशन है कि रेल्वेस्टेशन को फसा पाने पीने खाने का क्वालिटी है पीने की quality है पानी पीने की इनने सभी कुछ चेक किया जाता तब कई जाकर कि फसाई इट राइट इस्टेशन का वॉर्ट देती है और फसाई का फूल फॉर्म क्या है तो फूर्ट सेक्योरिटी ऑथ़ॉरिटी आफॉरिटी ऑफ इंडि एहां कुछ गुख देखो है सहरी और रियल स्टेट खेतर श्रेणी किस राज़ को सुंदर इमारतों के लिए लिए इंतरास्थ है उन इमारतों को देती है जो कि पुराने बहुत पुराने समय से लेकिन इस ते लभी भी बड़ी अच्छी कंडिशन में और पर्यावन को नुक्सान भी नहीं पहुंचाते हैं तो यह दिया गया है तीन घंटे का है तो यह दिया गया है तलंगाना के पांची मारतों को ठीक है है तलंगाना के पांची मारतों को आंके देखो अगला कोशन है कि कर दो कर सकते अगला कुछ Beach है अगला कोशेंग पहला जनजाति खेल महोसथ कहां पर किया गया है अग है आहां पार्ट आट में नहीं है पार्ट में नहीं है यह एक ही पार्ट में किलास है एक ही क्लास होगी लेकिन तीन घंटे तक होगी अब लगातार अच्छे कोशन आपके सामने होंगे हाँ जी तो आज चाय पानी नासता खाना सब एक जगह लेके वैठना हिलना नहीं हमको ठीक है हाँ और मुझे आप सभी लोग के 500 होने का इंतजार है वह क्या लाइन बोली है तो पहला जंजाती खेल माउसा कहां पर आयोजित किया गया है इसका अगला कोशन है कि ग्लोबल जिंडगया पिंडेक्स 2023 में भारत के सिस्थान पे है तो ग्लोबल जिंडगया पिंडेक्स 2023 की सूच अगला कोशन है कि राजिस्तर पर योग सत्र के लिए सबसे अधिक लोगों को एक जूट करके गिनीच मौलू की रिकॉर्ड किस सहर ने कायम किया है सबको पता 21 जून को हम मनाते हैं अंतरास्टी योग दिवश भारत के अगवाई में 2015 से इसको सेलिब्रेट करने की दिवश भात हुई है और यूनाइटर नेशन इसको घोशित किया था कौन सा अंतरास्ट्री योग दिवश आंतरास्टी योग दिवश हना योग दिवश हाजी तो अंतरास्टी योग दिवश जब 2023 में मनाया गया उस ताइम पे हमने सूरत हमारा जो गुजरात का एक तो इमेज बड़ी प्रकाशित बड़ी चर्चम है थी हमारे जो राक्षामंति राजना सिंग जी है ना वह सम्मरीन में बैठ करके ठीक है हाँ जी वह शीप और सम्मरीन सब्डये बैठ की योग करते हैं दिख्रहे थे इक आलाी मिस्ति लोग बैठ सब बॉस्प और सबड़ाब नगी में बाताओ अरे भाई हमने कहा है ना कि यह आपका पिछला चै मैंना पूरा कवर हो जाएगा काहे परिशान हो और आपकी पीडियों भी आपको दे दी जाएगी है ना सेशन शेयर करते हो रहे हैं और अभी तुरंट पांस हो आते तो और अच्छा लगता है तो एशिया युनिवर्सिटी रैंकिंग 23 में भारत की कौन सी बिश्विद्दाले अग्रेणी बिश्विद्दाले की सूची में आई है तो वैसे बहुत कम रेयर ही हमारे हैं से कोई बिश्विद्दाले शामिल होता है बट फिर भी अगर बा हाडा तरी हाडा रहां रखा जाएगा बारी हरी इसका नाम रखा जाएगा और तो यह नां और यह यह जो यह है judक है यह था रख्याट रखिएगा हाडो जयो और हमने कहां से किस देश Aug. तो जर्मनी से लिए है कहा से जर्मनी से ठीक है इसको ध्यान रखना आँगे चलिए नहीं बताएंगे काम पहले पढ़ो अगला देखो अगला कुश्य ने कि किस देश को खनीज क्लब में शामिल किया गया है कौन सा देश शामिल हुआ खनीज क्लब में याद कई से होगा कि यार मुझे आद है मुझे आद है दो से तीन बार ऐसी पढ़ लेंगे हो जाएगा काम और कभी विना एक बार अगर आपने करेंट पर रखा है थोड़ा सा समझा है थोड़ा सा फोकस हो करके भूलता ही नहीं है उसके पीछे की त्योरी उसके रिलेटिट कोई कोशन याद आता है वजब आहीं जाता है इसे कोई परिशाने वाली बात नहीं है तो खनिच क्लब में शामिल किया गया हमारे भारत को ठीक है और इसकी अगुवाई किस देश ने की थी सामिल करने की तो अमेरिकान है वह दोस्त बने हैं हमारे समय आंगे देखिए अगला कुशन की आरे पीके गौतम जी अभी हम नहीं बताएंगे पहले पढ़ो उसके बाद बताएंगे कहां मेलेगी पीडियाफ पहले पढ़ो हाँ जी समबल खांब्रण क्राफ्थ क जी कहां का ऊधर प्रदेश क इसको ध्यान रखे गा ना क jóष्य कि घ lon कि ख़े पूजा खर्ची पूजां से मरे दादा छी खाना-क बात तो खाना खाले रह रहें हाराम से सो रहें उसके बात कहा रहें लडकी सब्सक्राइब नहीं अगरा कुछ निक को प्लिदी इंडिया अव़र्ड में ग्लोबल इंडियान आइकान ऑफ दा एयर का पुरुश्कार किसे दिया गया है हां यहाँ पर अपना नाम लिख सकते हैं बहुत अच्छा कोशन है तो UK इंडिया वाड यहाँ पर बृत सब्सक्राइब कहा है पूर बजस्रेंगपुर्यां मैरी ओम यह फिर और क्वी मलेक हम तो यह मना काई है ले स्थांग तो यह सूपर मॉं इस पूक को स्वाइड कई पूछा गया भारती मड़ीपूर से बिलॉंग करती है ठीक है अगला कुशन है कि ओलंपियन नीरा चोपडा ने हाली में ओलंपी सरी हाली में अजित लुसाने डाइमंड लीग 2013 का खिताब जीता है तो यह तो कुशन यूट पर आंगा बच्चा जानता है नीरा चोपडा क्या खेलते हैं भाला फेक देते हैं हाण है तो जैवलें त्रोस रिलेट करते हैं आपके नीरा चोपडा जी और भी इन्होंने लुसाने डाइमंड लीग हो दोहा डाइमंड लीग सब में खिताब हासिल किया है तो भारत की गोल्डन बॉग कहे जाने वाले नीरा छोपड़ा जी यह आपके लुसाने ग्रेंट्रिक्स का किताब जी चुके हैं और पेरिस ओलंपिक 2024 के उन्होंने कौलिफाइग कर लिया है और पेरिस अगला कुशन आपका कि दुबए में आजित की गई भारत की पहली महिला कबड़ी लीग का खिताब किसने जीता है जीता हैं कवड़ी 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 मैरी सहीली थी प्रियंका ये मैंने सब को बताया भाई अगर वो मुझे सुन रही होगी ना मेरे घर आके फिर मैं में कुमारे इ adaptation की वो सिर्फ कवड़ी खेलती से इसलिए बिप your वाले को मारना है गजब पीटती थी गजब उसके साथ कवड़ी खीलने से रूख गामती थी चृताब किसने जीता है और गई चली इसमें ना पूरे भारत की तरह से आठ टीम है गई थी और उन में से एक टीम है जिसने जीत हाशल की थी ऊप देखो अगला कुश्चन है कि अब्दुलकलाम कर दिया गया है कहां पर आपका और अपर पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो अगर आप लेकिन क्लास के लास में अभी नहीं देंगे पढ़ाने के बाद बनाएंगे फिर देंगे अभी दुबार मत पूछना मेर से पीडिया तो यह आपके नई दिल्ली में बहुत अच्छे एकदम सही आंसर है तो आपका जो औरंग जेब लेन ही प्रत्वी राज प्रत्वी राज लेन से जाकी एड होता था तो अब जा करके और अंग जेब लेन का नाम चेंज करके हमने अपीज अब्दुल कलाम लेन कर दिया है जो कि आंगे जाके प्रत्वी राज लेन से मिलेगी ठीक आंगे देखो अगला कुछ है भारत का पहला चिप विनरमार सेंद्र कहां पर चुना गया है तो भारत के सॉलिशिटर जनरल कौन बने हैं Solicitor General ये ऐसे बरसन होते हैं जो कि Attorney General की help करते हैं भारत का सबसे बड़ा जो विधी अधिकारी होता है उसका नाम है Attorney General तो Attorney General की help के लिए Solicitor General की न्यूकती की जाती है जब भी कोई पंगा होता ना जैसे भारत का किसी दूसरे देश के साथ हो गया तो उस तेम पर Attorney General जाके खड़े होंगे वो भारत के वकील के लाएंगे और जहां पर अगर राज्य-राज्य की लड़ाई होती है तो तो भारत के Solicitor General कौन बने हैं अरे काहे दुख मना रहे हो यार तो यह बने हैं आपके तुशार महता ठीक है तुशार महता इनका नाम जरूर घ्रान रखे पूछा जा सकता है आंगे चलो BC मदब की CBI CBI के विसेश निदेशक की तौपिक इसकी नियुक्ती हुई है यहां पर कंफ्यूज नहीं हो ना CBI के अध्यक्ष अलग हैं CBI के विसेश निदेशक अलग हैं तो CBI सिंटर ब्यूरो आफ इंवर्स्टिगेशन इसके विसेश निदेशक कौन बने हैं इनका नाम है आजय भटनागर इनका नाम ध्यान रखना अगले देखिए अगला कूशन है कि कि किस ने आई सरी aiff पूरुष फुटबॉल ऑफडायर का खिताब जीता है किस ने जीता है पूरुष फुटबॉलर अब दायर का किताब हमारी मुड़ी टन टन हो रही है मतब यहां बहुता है कि कोई हथाओडी मार रहा है यह लगता है सुबह उठने का नतीजा है अब आपकी क्लास बारा बजे हुआ करेंगी मजा करें हो सुबह साथ बजी क्लास होगे हां जी तो मतब कि AIFF पूरुष फुट्बॉलर का खिताब किसने जीता तो यह जीता है आपके आपके ललियान जुआला चांगते यह हमारे भारती खिला रही है आंगे देखो संघाई शिकर सम्मिलन के अधाग्षता किसने की हैं तो यहाँ पे स्ययों की सम्मिट की भी बात चल रएए तो तेष्व ऐस तर संघाई शिकर सम्मिलन के देख़ता किसने की यह कि हैं लक्ष रखा है कि हम दोजार सैतालिस में जाते जाते सिक्लसेल एनीमिया को पूरे तरीके से भारत से खत्म कर देंगे उसी के लिए नरेंद्र मोदी जी ने एक मिशन लॉंच किया है जिसका नाम है सिक्लसेल उनुलन मिशन 2047 एड़रेट 2047 तो इससे जरूर जरूर कोशन आएगा किसे लॉंच कि है तो लॉंच किया हमारे डरेंद्र मोदी जी ने मध्य प्रदेश से ठीक है मध्य प्रदेश से आंगे चलो अगला कोशन है कि एशिया उलम्पिक परिशत के अध्यक्ष कौन बने है अतुल मिश्रा ब्रेंदा ग्रोबर या फिर जो भी हैं बताईए ओकी तो यहां पर एशिया उलम्पिक परिशत की अध्यक्ष की बात करें तो सेख तलाल थी हैं सेख तलाल जिनका नाम ने लिया था वही बने हैं तो सेख तलाल यह अध्यक्ष बने हैं अगला कुश्शन है कि राष्टी हरित प्राधिकरण ठीक है अध्यक्ष के तौपिक इसकी नियुक्ती हुई है तो इसको हम शॉट फॉर्मे नेशनल ग्रीन ट्रेबुनल कहते हैं यह परियवन की सुरक्षा को लेकर करके काम करता एक संस्था काम करती है और इसके अध्यक कौन बने हैं तो जो भी है वो किसी ना किसी राज जिके या फिर सुप्रीम पोर्ट के रेटायट जज होते हैं इनका नाम है सिव कुमार सिंग ठीक है तो यह सॉलिसिटर कह रही हुए आपके NGT के अध्यक्ष के तौपे नुक्त हुए हैं यहां पर यह नया अधिश लग हाँ तो तीसरे विश्व हिंदी कॉंग्रेस का पर होगा तो इस विश्व नकी सपिशन देवश वर्ट पॉपलेशन दे यह कूशन भी पूछा जा चुका है हाना हर दस साल में आपके जन संख्या या फिजनगर्णा होती है अभी 2021 में ती लेकिन अभी तक पता नहीं क्या कारण है कि नहीं हो पाई है अभी तक जंगर्णा जल्दी रिजल्ट आएगा और इसी ये लिए हम 2011 की जंगर्णा इस ते लभी भी मानते हैं बट जन संख्या डे की बात करें कम मनाते हैं 11 जुलाई को ठीक है तो 10 साल के इंतराल में होता है आपका जंगर्णा और यह मनाते ह हम 11 जुलाई को ठीक थोड़ा सा रिलेट करिएगा याद हुजाएगा अगला देखो अगला कुशिन अथूर पान के पत्तों को जी आई टैग मिला है तो अथूर पान के पत्ते कहां के हैं जिन्हें जी आई टैग मिला ठीक है तमिल नाडू से वैसे बनारसी पान के अगर बात करें तो बनारस का है और उसे भी अभी 2023 में जी आटाइक दिया गया है हना अगला देखो अगला है देश की पहली इस्पोर्स अकैडमी कहां पर स्थापित हुई है इस्पोर्स अकैडमी मतलब यहां पर आप जो ऑ अभी तक इस्पोर्स की बात करें तो इसका जो में हेड़कॉर्टर है कहां पड़ता है आपके साउथ कुरिया में और भारत भी उसका सदाश्य देश बन चुका है आंगे देखो अगला कुश है हाली में भारत और किस देश के बीच सेन अभ्यास नॉमर्टिक एलिफेंट ही होगा तो रहा तो यह किस के किस के बीच में होता है ऊपता है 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 हाट कि तो नॉमर्टिक एलिफंट यह यह होता भारत और तो मंगोलिया के बीच में यही बात बहुत बढ़ी में अगला कुशा है कि चंद्रयान 3 मिशन को किस स्थान से लॉंच किया गया तो चंद्रयान 3 मिशन फटाफट बताओ कब कहां से लॉंच हुआ तो अगर बात करें चंद्रयान 3 की तो अभी 14 जुलाइ 2023 को लांच हुआ था 23 अगस 2023 को यह चंद्रमा की से पर पहुंचा था और लांच किया गया था 37 दवन अंतरक्ष केंद्र से और यह इश्रो की अगवाई थी हना इंडियन स्पेस रिसर्च और अगनाइजेशन की तो यह सारी चीजें हमें याद करनी होगी अभी तक कितने मिशन गये हैं चंद्रमा के लिए तीन मिशन 123 पहला आठ दूसरा 2019 और तीसरा थाप के 2023 का ठीक है अगला देखिए अभी हम चंद्रमा के लिए लूप एक्स मिशन भी लॉंच करें जापान के साथ मिलके जिसका नाम दिया जाएगा चंद्रय ग्लोबल फाइरप फावर इंडेक्स के अनुसार कि सबसे सक्तिसाली सेना किस के पास है क्या लगता है किस के पास है कि एसका रिभ्आ पास हो पढ़ना नहीं साइंस सारे सर यहीं पूछ लो पढ़ना नहीं बागी सब ठीक है इस व्यादि चाहिता के लिए नियुक्त किये जाते हैं वह तरीके से भारसरकार के वकीर के तौपे काम करते हैं बस कभी खुद से मैनत किया करो सब मैसे पूछ लो हाजी हां AI बहुत खतरनाक है मतलब भविष्व में अगर चिंतनी कोई विशह तो वह है आपका स्थिलाहिप 안सपार्टि सवसीं हर 250 में घर्व है आप से सकति है Renate Valley 시 ए पूर अगर देखें तो Later तो तीम पर रिपोर्ट प्रकाशित होती है इसमें अमेरिका वह उन देशों में शामिल आप पर चलता है जो यह अपने सीना में सब्यादा ही करती है है अहा Om मेरेका करती है तो पहले पर अगला कुछ locked लेकंग कई यह लिए हैं बता अपर किताब किसे लिखी है बता जब ठेख नहीं है कोई बात नहीं निपाल जी कोई बात नहीं अप्रिजży अब किता लिखी है किताब लिखी है एक यह किताब लिखी है आपके क्या लिखाने विंश मनकारा नहीं ठीक सब्सक्राइब 2023 के लिए टीवी अधिकार हाशिल किया है यहां पर टीवी बिमारी की बात नहीं दब फेफड़े बिमारी की बैठे हैं टीवी मतलब की जो जब स्पोर्ट शुरू होगा फीफा मैला बेशुकब तो उस तेम पर हम अपने भारती चैनल पर उसे दिखा पाएं अगर एम tapa से पूछ गर्रीवी सरक्षा बलके महा निदेशक की बात के जाये तो वहीं अगर आपसे पूछ न प्पूछे कि खाले महिला अध्यक्ष कॉन बनी है तो जब से हमारे भारत मेंा सिंदोलender की उनिकी हुई है कि या नाम है वहला सिन हाना जया वर्मा सिन्हा इनकी न्यूपती हुई है ठीक है है तो यह हमारे रेल्वे बोर्ट की पहली मिला धक्ष बनी है आंगे देखो अगले कुछ इने की बेस्ट स्टूरेंट सिटी इस दोजार चौबिस की रैंकिंग की अनुसार भारत के किस सहर को छात्रों के रहने के लिए सबसेश्ट सहर घो और अब कि आपके किसी और सहर में पताएं आपना में या फिर आपके किसी और सहर में पताएं डिल्ली में ठीक है अगर नहीं रहत पिर बताते हैं तो यहां पर मुंबाई ना कि दिल्ली है हाणा यहां पर सब्सक्राइब सबस्क्राम क्रrete Oder भूर्टिन में नहीं भी पराविज ग्लास ठीड़र्व है थ्टू दाज्परी किस ने लिखी alla मतब कि Through the Broken Glass, an autobiography, किसके जीवन पराधारित है, हाँ जी, मुखरजी नगर में, ये बड़ी आंसर था, मुखरजी नगर में, तो Through the Broken Glass, ये किताब लिखी गई है आपके, TNS सेशन के दौरा, ठीक है, TNS सेशन के दौरा, सैथी किताब हमने देख ली ना, भी पीछे देखी थी, आело जिए हगी देखो, अगले कुछ नंतरास्ट्री, एनी अवोट, हमने भी देखा था, एमी अवोर्ड, फिर देखा, टूनी अवोट, फिर देखा, हमने, ग्रेमिय अवोर्ड, अब हम बात करेंगे, एनी अवोर्ड के बारे में, ठीक है, हाँ जी, तो एनी अवोर्ड, सबसे सकतिसाली पासपोर्ट का खिताब जीता है तो किस देश के पास है दुनिया का सबसे सकतिसाली पासपोर्ट किसके पास है सिंगापुर जरूमणी इटलिया डेन्मार्क है इटलिया डेनक किसके पास है और सेशन करक Anko कहां कि दो लेकरन के सबस्क्राइब लाज नंब कि इसाबसे ही सबक्राइब उटर थे हैं फ़य्ले replacement ऎकर बात करें तो तो 2023 में पिछले 6 सालों से जापान पहले नंबर पे था लेकिन 2023 में सिंगापुर ने ये खिताब अपने नाम किया है और इसके बीचे सिप चाइना का आधिकार चाइना का हाथ है इतना अतंक मचा रखना कि लोग अप जापान से कम सिंगापुर जाना पसंद करते हैं प्रव ह्हाइं 2022 में भारत की रैंकिंग थी कौन से नंबर की भारत 85 नंबर पे था लेकिन 2023 में अभ हमारा भारत हो चुका है असीवे नंबर ठीक है यहां पर लिए कंस impose के साथ भारत ने या सीवी रैंकिंग शेशियर की है किस नंबर के बने हैं कि यह लो यह नहां तो भागना शुरू कर दिये तो ऑन्फ सो न्तराश्टी मैच खेलने कि अच्छा जी कि बड़े ऑस्टेलिया वाले हम मानते एक आद मैंच ऐसा ऐसा हो जाता है इसका मतलब थोड़ा की पार्टी बदल लेंगे यह तो पार्टी बदलने वाली बात हुई ना उस्टेलिया जीत के तो अस्टेलिया के साथ हो गए दल बदलू कहें के हां तो भारती भारती तरक्षक बलके 25 मानिदेशक एरोपे किसकी निउक्ति हुई है जुछ और भारती तरक्षक बल यह किसकी रख्षा करती है तटो की रख्षा करती है मुझा सौथ इंडिया वाले पोश्कन पर अभी तरक्षक पदक भी रस्टपति महोदया के द्वारा दिया गया है हना आंगे देखिए अगला कुछ नहीं कि किस राज सरकान मलेरिया और डेंगो से ने पटने है तुँ आपके गंबूशिया मशली का प्रदेश के जो पानी में पनपने ही नहीं देती है इसका नाम पड़ा है लेकिन यह भी दिक्कत है कि जहां पे गंबूश्य मश्ली रहती है दूसरे मश्लियों को भी पैदानी होने देती है उनको भी खा जाती है तो यह पहले आंदर प्रदेश पूरे भारत में सभी राज्जों के च्राइब कुछमार्ण1 अगला और democratic करण ऑन देखे दोब आरत को किसी स्थान पर रखा गया है बताओ सबसे महेंगे सी हमें अरे उनकी पारंपरिक संपत्य यार ऐसा नहीं है कि उन्हों इदर उदर करके वो किया उनकी पारंपरिक संपत्य है है ना पात्पैत्रिक संपत्य है उनकी इतनी तीन सो करोड से जादा ऐसा तो यहां पर देखें फीफा फीफा पुरुष बिशुगप अपडेट में तो भारत को किसी स्थान पर रखा गया है तो भारत की रैंकिंग है आपके 99 ठीक है 99 वैसे यह हर 6 महीने 7 महीने में चेंज होता है लेकिन 1996 के समय भारत की रैंकिंग थी आपके 96 नंबर की और वह अभी तक की भारत की सबसे टॉप रैंकिंग है फीफा के एक्कॉर्डिंग अब आगकी 100 पार या फिर 110 सम्थिंग कुछ ऐसे हम रह जाते हैं ऐसा गर के आंगे देखो अगला कूश चैने कि निमलखित में से किसे रेल सरक्रक्शाबल का माने देशक अभी अमने देखा था कौन बने हैं मनोज याद एक पर बैस किया है तो पूरे भारत पर पें अगर बात करें तो सबसे पहला राज ठाब का जिसने गीक वरकर वैसे वरकर जो की जमैटों को है आपके घर तक समान पहुंचाते हैं उनको हम कह है आपके राजस्थाने और गीग वर्कर्स के लिए सबसे अच्छा जो संसरय कंपनी वो कौन सी है वो है आपकी बास्केट अभी हाली में डाटा आया था जिसमें बिग बास्केट गीग बर्कर्स के लिए नमबर वन कंपनी अगला कोशन है कि निम इसे कि सराज के मुख मंत् अब इतक हमने देखा था पैसे वाल एटियम जिसमें आप काड़ लगाते थे पैसा पैसा निकलता था फिर एंब ने देख हो आप mo familiarity को आपको पानी देगा एक हांत लो तो किस सराज के मुख मंत्री ने वाटर एटियम किस थापना की है हाव तो ये हैं आपके दिलिवाल जी ने कहा है कि भाई जितने भी परियाप्स मात्रा तक नहीं है उनके वहां पर वाट रिटेम की स्थापना की जाएगी एंगे चलो अगला कोश्चन है कि सेमीकॉन इंडिया 2023 प्रदर्शनी का उद्गाटन किस स्थान में होगा हाँ जी अब धायों आपने सौ कोश्चन कम्प्लीट किये हैं थाना बहुत-बहुत बधाईयां बहती ही तरीके से अब शेक कह रहें यह केजरी वाले हो सकता है दूसरा तो कोई नहीं सकता हाँ जी साड़ी दस होने को पांसो का रिकॉर्ड हमें तोड़ना है सिर्फ तीस बच्चे बांकी हैं देख लो मांकी आपकी मर्जी तो सेमीकॉन इंडिया 2023 प्रदर्शनी का उद्गाटन कहां पर हु होई है आपके गांधी नगर गुजरात में थीक है इसके लावा अभी किया गुजरात में हमने 12 GST के इंदर सापित करने हैं गुजरात गुजरात रोड सोका जन दुबाई में हुआ लखनों में हुआ इनको भी ध्यान रखना अगला देखिए अगला कूशन है कि किस रेल सिंकलर से कुउता हुआ होगा सिंपल सी बात है है तब हम दभी लेकिन वहाँ पे आप जो गरां होंगे वह कि इतना से किस स्थान पर की जाएगी कोई आता ही नहीं कोई बात नी जाने दो हना तो पारंपरिक चिकेसा पर पहले सिखर सम्मिलन की मेजबानी कि सहर के द्वारा की जाएगी तो यह सहर कौन सा होगा यह सहर आपका गांधी नगर ठीक है देख रहें गुजरात की वैल्यू कि इस मिशन का नाम क्या है तो शूर की अध्यन के लिए जो मिशन लॉंच हुआ है उसका नाम है आधित अलवन मिशन ठीक है आधित अलवन मिशन और यह जाके फिक्स कहां पर होगा अलवन पॉइंट पे तो हमारी प्रत्वी यह हमारा सन और इसका गुरुत्तवा कर अगला देखी अगला कोशन है कि भारत का सबसे बड़ा आइटी हब बनाने की घोशना किसे की है तो भारत का सबसे बड़ा आइटी हब यहां पर रोजगार ही रोजगार दिया जाएगा मतब सारी आइटी कंपनी यहां पर स्थापित की जाएंगी और यह बनेगा आपके प्रदेश के नोईडा सेक्टर में ठीक है नोईडा लखनों वाले छेतर में इनको ध्यान रखेंगा आंगे देखिए वैसे लखनों को ज्यादा डबलप करना चाहरे है नोड़ा तो अल्रेडी डवलप है आगे देखो अगला कुश्यर कि एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी तो इस्टियाई होकी ट्रॉफी दोजाद का Liebe 2010 ने जीता है भारत ने मलेश्या ने आपने चुझ्फ को एंड क्या लगता है ग्रेन एटियम नीए ग्रेन एटियम ठामकुठ़ किया है कि एक एटियम मैं जिसने अनाज निकलता है जा से अनाज निकलता है उसे हम कहते है तो यह आपका एश्याई होंकी चेंपियन्स ट्रॉफी किसे जीती हमारे भारत ने जीती है इसको ध्यान रखिएगा अगला कूशन है कि सबसे रहने योग सहर कौन सा है क्या लगता है कौन सा हो सकता है तो यह हमारी वियना औस्ट्रिया की राजधानी है वियना यह दुनिया के सबसे रहने योग सहर की सूची में टॉप पे चल रही है भारत में बात की जाए तो भारत में मुंबई और दिली इनको 143-144 वा इस्थान मिला है वैसी बांकी सहर भी शामिल है हना टॉप मतलब वह तॉप 100 में भारत की किसी सहर का नाम नहीं रखा गया था ठीक है अब क्या बताएं के सबसे नहीं होगी लेकिन हमारा भारत ही महान है चाह जो हो जाए आंगे चलो हम नहीं जानते भी अना कहा है अगला देखो अगला कोश्चन है कि खेल इंडिया जूनियर महिला होंकी ली लेकिन अभी हलका है आप लोग यहां पर हैं मुझे बहुत अच्छा लगा है तो यह शुरू हुआ है आपके नई दिल्ली में और नई दिल्ली में भी बहुत सारे खेलों की शुरूआत हो रही है जिनमें से एक यह है इसको नहीं भी आतकरिंग चलेगा बाकितना नहीं पूछे गए अगला कुछ है मेरा बंगाल नशामुक्त अभियान निम्रगित में से किसके द्वारा शुरू किया गया आप यहां पर यूजना इंपॉर्टन नहीं है यूजना जिसने लागू की वह इंपॉर्टन है क्य बने है राहुल द्रविण ठीक है राहुल द्रविण बने हैं अगले देखो अर्बन 20 यूट अरे यार यह अर्बन 20 क्यों आता है मुझे ना इसमें मत क्या कहते हैं हेलोजनेशन अभी अपर एक ताम पढ़ा था ना वैसे कुछ होना शुरू गया है जब भी मैं यू 20 या फिर बी 20 देखती हूं न तो मुझे लगता है कि खाली जी 20 चल रहे हैं और कुछ ने पर यहां पर आपके अंडर 20 यहां पर अंडर 20 एज को दिखाता है अंडर 20 बे शुकुस्ती चैंपेंशिप का किताब किसने जीता है यह इंपॉर्टेंट होगा ठीक है तो अंडर 20 बे हमारे भारत की एक खिलाडी है अंतिम पंग्वाल यह हमारे भारत की मात्र से रिलेट करते हैं क्भात यहां पर क्या आठाते हैं कौन ही क करें अगला कूश्यिए अकि सब्दों कि नियू करेंए कि भारत का पहला ब्रकेंशन के कि किस राज में शुरू किया गया तो भारत का पहला ड्रोन प्रसिक्षण केंद्र कहां पे शुरू हुआ जो की ड्रोन चलाने या फिर उनको ऑपरेट करने की ट्रेनिंग देगा तो इसका उद्गाटन किया गया है तमिल नाडू में ठीक है तमिल नाडू और यह पूरे भारत का सबसे बड़ा ड्रोन प्रसिक्शन केंद्र भी है और पहला देख मजब करके पृष्ण करें सफते है इसको तोड़ा बोड़ा नहीं गया बस नाम-जी इसकी स्थापना हुई थी 1964 में जवाला नहरु जी की याद में वहां पे जितन भी भारत के प्रधान मंत्री थे उनको उनकी तस्वीरों को उनके समानों को वहां पर रखा गया था लेकिन अब नहरु मुमोरियों से हट करके छोटी सी बिल्डिंग और बनाएगी जिसका नाम कि यूथ 20 हो चाहिब आपकी इन्वेस्टर सम्मिट हो चाहिव आपकी अर्बन 20 हो बहुत सारे अलग अलग जगह पर हुई हैं एक ही सहर एक ही राज्य में करीब अब तीन-चार प्लेसे साइट किये जहां पर एक ही टाइप की एवेंट हुए हैं तो से कितने कांसर देंग कि Ay begin it बहुत हल की रिवार्वर रिवार्वर है अपके पचास में तक ही आराम से हिट कर सकती हैं थैकinky कर सकते हैं थाउनकरी आजक वास्त्रीग समय में बाढ़ की जानकारी प्रदान करने के लिए किस आप को शूरू किया गया है और यहाँ पे आज आपकी कर चरुशन है हम 117 नंबर के question में हैं एक घंटे डेड़ घंटे भी और class चलेगी तब तक आपके आसानी से सारी question हो जाएंगे लेकिन ये जो आपके एक देड़ घंटे है ना आपको बहुत help करेंगे इस time पे आप आसानी से कोई जितने भी question पढ़ेंगे एक तो आप सुन चुके होंगे आ किस app को शुरू किया गया है यह अपका flood watch app ठीक है भारत पूरे भारत के करीब 23 राज्यों को operate किया जाएगा और 303 जो छेतर काम करते हैं इनके निगरानी को लेकरके वो से relate करेंगे ठीक अगला देखें अगला question है कि G20 film महुसा का जुन कहां पर किया जाएगा बलकि यह question important होगा G20 film महुसा कहां पर आज जित हुआ यह हुआ है आपके नई दिल्ली में और यहां पर G20 के इंतके जितने भी देश हैं वो शामिल होंगे और भारत के भी करीबक 10 से ज्यादा फिल्मों को दिखाया जाएगा आपके आंगे देखो दिन हैं आपका मदब की Under 20 Championship में लग इस इवेंट में शामिल हुए थी और भारत के लिए गोर्ड मेडल जीता है ठीक है इसके लावा यहां पर मैं बोर्ड रही थी कि जो फोगाठ गीता फोगाठ उन्होंने जाने से इंकार कर दिया था क्योंकि इंजरी चल रही थी तो इन्होंने पार्टिसिपेट किया था इनको ध्यान किया इनकी इनका वेट था साथ अंडर 56 संथिंग का ऐसे उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट किया था अंडर 50 अंडर 50 वेट में आंगे चली अगला कोशन है भारत का पहला 3D प्रिंटर डांग घर कहां पर खोला गया है यहां पर डांग घर की विसेश्ता प से करेब 43 दिन में बनके त्यार हुआ कहां पर है ती परदाप के बंगलूरू में ठीक है बंगलूरू में अभी हमने 3D मुद्रित डांग घर खोला फिर हमने 3D मिसाइल बनाया है और एक 3D संग्रहाले की भी स्थापना की है हना आंगे देखें अगला कूशन है किसने अभ कि बहुत बढ़िया जब अर्जस्त ऐसी दम मन लगा के पढ़ते रहे और यह आपकी मैनत ब्यार्थ नहीं जाएगी लिखे ले लिजेगा कहीं पर हाँ हाँ एक बार इसलिए कहते हैं जब भी फॉर्म आता है आप तो पेपर होने वाला क्या ही आप वो करेंगे लेकिन जब भी नोटिफिकेशन आउट होता है कोई कितना भी कुछ बोल ले जब तक आप खुद से नोटिफिकेशन पूरा रीड ना करें बातों भी मताया कर जादा 1200 संथिंग बच्चों का फॉर्म रिजक्ट हुआ और वो सिर्फ इसलिए था क्योंकि उन्होंने फॉर्म को ठीक से पढ़ा नहीं था कि क्या क्या ऐसे देशा निर्देश हैं जिसमें वो मेंशन किये हुए हैं कि अगर यह काम नहीं करोगे तो आपका फॉर्म रिज हुए पियारों बना लिए फॉर्म बाट कोन सीह वह और होहां बंदी एंट मेंयूं होगा आसे माहिया इनुउलागा तीर्फ कर रही है और ये करीबक 13,400 फिट की उचाई पर बनके त्यार हो रहा है अपने आपे बहुत चैलेंजिक काम है तो इसका निर्माण भारत में हो रहा है सिक्किम बाले उमलांगला दर्रा में आगे चलिए अगला कोशिन है कि कौन सा देश ब्रिक्स सिकर सम्मिलन 2023 कायोजन कर रहा है तो ब्रिक्स सिकर सम्मिलन 2023 कायोजन कहां पर हो रहा है हाँ जी तो ये हो रहा है आपके दक्षिन और दक्षिन और दक्षिन और 2010 में एड़ हुआ था ब्रिक्स से और एड होने के बाद जब अभी सम्मिट कर रहा है तो इसमें यह चाहता है कि पांच चैसे देश जो कि अब ब्रिक्स के सदश देशों में शामिल हो जाएं अगला कोशन है कि अभी हाली में किसने नेशनल ग्रीन ट्रिबुनल के अध्यक्ष के रुपए नियुक्ति पाई है तो इनजीटी जिसे हम नेशनल ग्रीन ट्रिबुनल के इसके अध्यक्ष कौन बने हैं साध इसका भी हमने कोशन देखा था ना पीछे कि नहीं देखा था हाँ जी नेशनल ग्रीन ट्रिबुनल के अध्यक्ष कौन बने हैं एनजीटी के इनका नाम है प्रकाश श्रीवास्त ठीक है प्रकाश श्रीवास्तों एंजीटी के अध्यक्ष बने हैं साध्य दूसरे थे साध्य दूसरे हैं कि वह कोशन था किसका बियारों का बॉर्डर रोड और्गनाइजेशन यह रोड बनाने का काम करती हैं सीमा शेतरों में ऐसे करके अगला देखो अगला कोशन है कि भा पहुंचने वाला पहला देश है तो भारत हमारा पहला देश है दक्षणी दूप जब लिखा हो तब ही लिखना लेकिन वैसे चंद्रमा की बात करें तो चौथा देश होगा अमेरिका रशिया चायन और हमारा भारत ठीक है और रशिया ने कोशिश की थी पहले पहुंच ज लेकिन सबसे सुन्दर बात थी कि जो वहां पर उत्रा था रोवर के दोनों ही चकों पर हमारे भारत का असोक इस्तंभ वहां पर था और इश्रो का साइंग बीच में मेंचन किया गया था मतलब जहां जहां पर हमारा चल रहा था उस रस्ते पर एक साइड भारत का सिंबल च और यहां पर इश्रो का जो लोगों वो बनते हुए जा रहा है कोई भी दूसरा देश न तो इसको वह निसान बताएंगे की भारत की भारत के रोवर के द्वारा यहां पर घूमा गया है सबसे सुन्दर था पूरे इवेंट करेगा तो यहां पर उता था चंद्रियान Two वहां पर क्या कहते हैं स्व doen यह कर ना हाँ जी ठेगा झाव रडकेन के साथ मिलकर के लूप एक्स करेगा तो कभी कभी नवडा घमम तो होता है कि भारती है होता है कि नहीं होता है घमन किया करी पहले गर्व होता था घमन डोना शुरू गया है तो लूपक्स मिशन भारत और जापान मिलके लॉंच करेंगे और भारत इसे चंद्रयान फोर का नाम देगा आँगे चले तो अवैद खनन पर रोग लगाने के लिए कौन साइप लॉंच किया है आपके कोला मंत्राले ने तो क्या कहते हैं कौन साइप है यह है आपका खनन प्रहरी ठीक है यह आवायद खनन को रोकने के लिए लॉंच हुआ है जब यह लॉंच हुआ था ब्राइट स्टार 23 भारत और किस देश के बीच में हुआ है तो ब्राइट स्टार 23 इस पूरे असका आयूजन हुआ है आपके भारत और मिश्र के बीच में और अब कि अड़े नाइल अवर्ट दिया गया है आपके मोदी जी को ठीक है इसको भी द्यान रखेगा अंगे चलिए कि किस किस सहर ने देश की बेस्ट इसमार्ट सिटी का पुरुषकार जीता है तो देश की बेस्ट स्मार्ट सिटी यहां पे ना हमारे पूरे भारत में करीब कैसे 300 सहरों का चुनाव किया गया है जिने हम भविश्व में स्मार्ट सिटी के तो पर विक्षित करेंगे और इन 300 में से करीब हर राज में एक ही दो सहर ऐसे हैं जो कि सफाई भी यहां पर बहुत ज्यादा सुक्षिता सर्वेक्षिम पिछले 6 सालों से लगा ता टॉप पे आपका इंदौर इस कारण से अगला कुषिरे की श्रिलंका में परटन के श्रोत के बाजार के रूप में पहला इस्थान किस देश को मिला है तो श्रिलंका में सबसे सोना जलता नहीं है हना अगर आप सोने को तपाते हैं तो सोना पिघल जाता वो उतना ही चमक के सामने आता है पहले उसका सेप इधर उदर हो जाए वो लिक्विट फॉम में आ जाए तो जब रावन की लंका पूरे सोने की थी तो उसकी लंका गई कहां जब हनमान जी ने ल ने वर्ड आर्चरी चैंपेंशिप 2023 ने भारत ने कौन सा पर्ण जीता है तो Lord Archery haar चैंपेंशिप में हाँ विज़ा फकर कि झोजो ए शियाई तीरणदाजी चम्पेर चैंपिंशिप होई है उसमें साउंध कुरिया ने पहली रैंक हाशिल किये लेकिन वह कि पहरा तीरणदाजी की प्रतिविता में भारत ने स्थान हाशल किया है ठीक है उसको भी ध्यान रखेगा और यह कुशन वह कुशन दोनों अलग अलग है थोड़ा सा अगला देखो कहां जा रहे हो भगने का टाइम नहीं है अभी एक घंटे और क्लाश चलेगी एक घंटी नहीं मतलब आदी गंटे एक घंटे स्थेंग और रखेगे अगला कुशन है कि कि किस देश में बिक्स 2023 का आउज़ं किया गया जाँ? भारत के सबसे अमीर व्यक्ति वक्ति नाम है पके मुकेश अंबानी जी मुकेश ऑंबानी जी कितने जो आरब डॉलर उसके लाव पूरे ग्रह के सबसे चाहती मुके समभाणी कि आ पके आलन-मस्क आएख याई अगला कंपनी को पहले स्थान मिला है तो फॉर्चुन ग्लोबल 500 की सूची ऐसे ही ना भी क्या कहते हैं एक लिस्ट आई है जो कि दुनिया में सौ सबसे ज्यादा प्रतिवा प्रभावशाली बैलाओं की है इसमें चार भारतियों भी शामिल है चार भारतियों में हर्मन प्रीत कौर हैं और आपके एक एक्टरस हैं अदिती या दिपती करके कुछ नाम है उनका वो और दो लोग और हैं उनके बारे में मैं आपको बता दूगे एक शौट कित्रों अभी क्लास कात्म होने के बाद दूँगी तो यह पूरी दुनिया में सौ सबसे प्रभाव शाली प्रतिभा इसको ध्यान रखेगा आगे चलिए अगला कूशन है हनुआ जी से मत पूछे सनी जी से वह पर ना सनी देव को रावड ने अपनी देहलीश पे बांध रखा था तो जब लंका जलाने के बाद हनुमान जी सनी देव के पास पहुंचे थे तो सनी देव की वक्र द्रश्टी पड़ी थी कुद्रश्टी जिसे कहते हैं और लंकार राख हो गए थी सोना भी भस में हो गया था ऐसा करके देखा आगे चलो मैंने भी कहीं सुना था पड़ा नहीं है अगला कोशन है कि एक सीजन में दो टाइटल जीतने वाली दुनिया की पहली तीरंदाच कौन बनी है थार्ड में मोदी जी हैं आरे भाई काहे मोदी जी बदनाम किये वैठे वो कमाते नहीं है पैसा उनकी खुद की अपने पास नहीं रखते क्या ही करेंगे वो पैसा और किसको देंगे पैसा था ना तो एक सीजन में दो टाइटल जीतने वाली दुनिया की पहली तीरंदाच क थी इस ताइम पर आपके अधिती शौमी बड़ी भेमास हुई है अगE देखिए अगला कुछ ये भारत की ति 8 007 बने हैं तो बी प्रणीथ ठीए वी प्रणीथ बने थे 22 क्रेंड मास्टर और 일이 भी हमारे भारत के पास है पहले थे विशुनाथ आनद ठीक है अगला चलिए अगला कुशन है कि वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहला भारती सहर कौन सा है यह कुशन ऐसे कोशन हमें लगता है कि हमने पढ़े नहीं है या फिर हमें याद नहीं है बर पूछे जाते हैं ऐ पहला राज आपका तया हूं और केरल को पीच को युझे कांट की श्रीन में शामिल ना है केंसे उनके कांट की स्राड़ी कि की शामिल किया है है वहां के लूत सब्सक्राइब एक वल्ल्ड कल्चर से लिए राज जी शामिल किया है ना ऐसे गुजरात के धाड़ो गाउं को शामिल किया गया था ऐसी आपके आश्साम को भी शामिल किया गया है यह अलग-अलग सूची आती है थोड़ा सा और यह सथान मिला तो भारत को स्थान मिला है थीड दूष्रावार अभी आई ऐसेसफ का हुआ था हमारे भारत में भारत के मध्य प्रदेशम आज़ुद हुआ था वल्ड कब आंगे देखिए वल्ड कब विशुद कब हैं अगले कुछ है चलो तो यह आपका भारत मंदपमने करने वाली पहली कृकेटर कौण करने वाली पहली महिला क्रिकटर कौन बनी है तो आईसीची की भी आचार सईता चलती है कोड़ाफ कंडक्ड यहां पर अपनी सेलेरी ठीकाना नहीं है मोदी जी की सैली इसक्षण देखिए कि तने एकदम सलीके से चल रहा है भगवान पढ़ लो रे पढ़ लो मोदी जी की सेलरी आपके पास नहीं आएगी अपनी सेलरी काम आएगी हाँ जी हाँ ऑके बहुत अच्छे मदू बनी वेरी गुड हाँ तो यहां पर बात करें आइसी सी अचार सहिता के उलंगन करने वाले पहली महिला क्रिकेटर की तो उनका नाम है हर्मान प्रीथ कौर ठीक है हर्मान प्रीथ कौर नहीं पुसंद आया होगा उलंगन कर दिये कर दिये ठीक किय अगला कूशन है कि प्रजाती अस्तित्व केंद्र किस देश में स्थापित किया जाएगा कहां पर स्थापित होगा प्रीथ प्रीथ कि यह स्थापित होगा आपके भारत में ठीक है हमारे भारत में और अभी भारत में यह अस्तित्त्व किनसे आद आया कि भाता भारत का जो बीतर करनी का नेशनल पार्क है नहीं दिमाग में जो डालते हुए आंगे चलो अगला 142 वा कोशें निमेखित मैं सिसस्थान पर विष्व विद्याले खेलो प्रतियोगिता का उज़न किया जाएगा के चेंगुडिय से कुछरा है और चीन में चोबहे है चीन यत चीन यत चीन गुडू जो भी है आंगे चलो मत ध्यान रखना उसको हटाओ अगला कुछ ने कि भारत की पहली अंतराष्टी अथलेटिक्स यूनियन की बिश्व चैंपियंशिप का आउजन कहां पर किया जाएगा कहां पर हो गई आप देखे सबसे जादा तन्खा तो राष्ट्रपति की होती है और उनकी तंखा उनकी तंखा है कि पॉर्दान मंत्री की तन्खा है वांत की पहली अंतराष्टी एंथलेटिक यूनियन की बिश्व चैंबिंशिप का इवजिन कहां पर होगा ये इतना इंपर्टंट नहीं ह स्टाराज पहले स्थान पर तो अबी तक आपे देखा कि सबसे ज़्याद किसा कि करनाटक उत्ताप्रदेश जल्दी से क्या लगता और देखते हैं क्या होता है एक अंसरा ए अच्छा ए ठीक ठीक यह वाला कमेंट बड़ा अच्छा है बताब दुनिया में दूसरा कोई अमीर है नहीं हमसे जादा तो दुदायक की सूची में हम ही शामिल है आज तक किसी को पता नहीं चला यह बढ़िया था तो टीक है देख लेता है यह आपका करना टक कि सभड इंडिया बॉत पईस है टीक है तो तो जाए आउनके बर्देश की बात करें सबसे मेर मुख मंतरी ए अन्दर प्रदेश चैण विधायक की बात करें भाई यह सक्री की है आपके चाइना ने अभी चाइना वाब प्रकूप फ्हला बैठे हैं अभी नया वायरस फ्हला रहे हैं कुरोना की खतम हुआ विश्व में आदी जन संक्या तैसी सो गई उसके बाद एक नया वायरस आ रहा है अब देखते हैं दुनिया कहा जाती है इसक करनों की खोज करेगा जो करड़ दिखाई ही नहीं देते हैं उन्हें होस्त पार्टिकल कहते हैं उनकी खोच करेगा वो थेक्प आंगे देखो अगला क्यूंशन है कारगिल एक यात्री की जुवानी दुत किताब किसके द्वारा लिखी गई है किह करोना ने उससे भी खतन तो वहां पे दुनिया इसे बड़ी वायरोल जी है और उत्पत्ति भी वहाई से मानी जा रही है तो कारगिल की जुबानी नाम किताब किस ने लिखी तो किताब लिखी है रिशी राजने रिशी राजने किताब लिखी अगला देखिए कि अब हाले में डूरंट कप का कौन सा संस्क्रं कौल्काट में शुरू हुआ तो डूरंट कप ठीक है डूरंट कप अपके फूटमौ स करता है और कोल्काटा में शुरू हुआ है ऊपका 132 वा संसक्रंण न ठीक है 132 वा तो यह बहुत पुराना खेल हमारे भारत का इसको धियाद रखिए पूछा जाता है यह कह दादा साहब फाल के लाइफ टेम filling से लौठ के शेतर में और अगर 2000 क्या गहते हैं पहले अमिताब बच्चन जी को दिया गया पहले नहीं मतब सबसे पहले तो देविकाराणी रौरिक को मिला था लेकिन अभी 2020 में आपके नहीं 2018 में साइद नहीं या 2019 में अमिताब बच्चन जी रजनी कान जी और अब साइद वहीतर रह्मान जी क्योंक और अग्ला कोशन आपका कि 41 साल बाद भारत ने निम्ट परेसे कि खेल में 41 साल बाद शोन पदक जीता है तो यह कौन सा खेल भाई 41 साल लग गया है हम लोग प्रतियूगिता जीते हैं ठीक हैं अगेंगा क्या हूत्व पूण्प Care बहुत सूपर एक्टिव सीदियर बिमानी बंद कर देता है कोई नहीं आओंगे जब पुषती नहीं कर लेता है परिशानी की तब तक कोई आए गाही ने इंडिया में ऐसा हो जाता है यह सबसे अच्छा चीज है आगे देखो अगला है कि ग्रीन हाइड्रोजन से चलने वाली भारत की पहली बस कानावरण किसके द्वारा किया गया है अभी ना हम लोग को पता नहीं चला लेकिन कोविट-19 के बाद बहुत सारी अलग-अलग बिमारियां अलग-अलग जिखें फैली जैसे कोविट यलो फीवर उससे भी लाखों लोग मरे थे लेकिन यलो फीवर की केश जैसे ही सामने आए वैसी हमने थोड़ा सा प्रोटोकॉल किया खत्म हो गया तो यहां पर बात होती है एक्टिव एक्टिव रहने की है नहीं तो फिर बड़ी-बड़ी बीमारिया फैलना शुरू हो ज अगला कोशन है कि क्या कहते हैं हाली में यूनीकलो इंडिया ने किसे अपना ब्रैंड अबस्ट बनाए है यह दो भाफवास है कोशन इसको मत याद रखना तो किसे बनाया है विराट कोई जी और तो यह कोशन पर्टिकुलर इस कंपनी का नम तो नहीं पूछे आइसा करके अगला कुशन है कि निम्खित में से किसे भारत द्वारा 75,000 टन गैर बासमती चावल के निर्यात को मंजूरी दी है तो भारत द्वारा किस देश को 75,000 टन गैर बासमती चावल बेचा जाएगा कहां पर बिजवानी की तयारी चल रही है तो यह होगा आपके से उक तरब अमिरात में गैर बासमती चावल हम भेजेंगे ऐसी अभी हमने आपके 100 टन महुआ ठीक है हमारे भारत का 100 टन महुआ कहां भेजा था लंदन भेजा था और यही आगर बिहार से कोशन आए तो बिहार की परेटन मंत्राले ने पार्टिसपेट किया है लंदन के परेटन ट्रेड मार्केट में ठीक है वहां पे जाकर के अपनी भागेदारी दिखाई अपने समानों को सामने ब्खा रखा जंथा कि अगYU कोशने की प्रमिला मलिः थीकंगर मलिक texture को राजव थाphen्सवा में पहली मुझा स्पीकर बनाय गया है तो कहां की बनी है पहली मन तना व्हिदाष बथानसवा चेतर में बनियों को आगें तो प्रमिला मलिक को हाले में किस विधान सबा में पहली मेला स्पीकर बनाया गिया है तो पहली मेला स्पीकर बनी है ओडी शागी ठीक है कहां कि भी तक 2022 तक हम सिफ दूसरे देशों में Grand Prix की प्रतियोगता देखते थे Grand Prix मतलब की आपके Formula One Car Racing की प्रतियोगता होती है लेकिन आप 2023 में ये आपके इंडियान Grand Prix की प्रतियोगता शुरू हो चुकी है जो की आपके क्या कहते हैं ग्रीन एनर्जी से चलती है हना इसमें काबन या पेट्रोल लेट्रोल का यूच नहीं होता है ऐसा करके तो ये आपकी इंडिया Grand Prix 2023 का जुन कहां पर हुआ तो यह हुआ है आपके उत्तर प्रदेश में ऐसी एक Car Racing की प्रतियोगता हैदराबाद में होई थी एक बाइक रेसिंग की प्रतियोगता लगाने वाली कौन सी टीम बन गई है और क्लास के लास में यह पीडियाफ लेते हुए जाना पर्टिकुलर हर एक परसन को यह पीडियाफ में दे दूंगी पिन करवा दूंगी आप डाउनलोट कर लीजिएगा और जो क्या कहते हैं बिहार कर इंटफेक पीडियाफ है वह मैं आप लोगों चैट बॉक्स में उसके पहले पिन करवा दूंगी वहां से डाउनलोट के लिजिएगा फिर वो हट जाएगा जो बच्चे डाउनलोट करेंगे उन्हीं के पास रहेगा और फिर यह वाली पीडियाफ पिन हो जाएगी ठीक है रचाने वाली टीम हमारी भारती ठीम और इस बार वी सारे अगर ऊडीयाइए डेखेंगे वर्ल कुर气 के पूरे विंड में तो हर चीज में भारती टीम हमारी आंगे थी फिर्फ हमने वह कप इसा कैला देखिए कि भारत सक्ती 23 प्रदरश ś süperny का रादा किया जाएगा देखें 500 कोशन आपके complete हो चुके हैं आपके बचे हैं 100 कोशन और 100 कोशन के लिए आपको आराम से टिकना होगा और 100 कोशन के बाद एकलास खत्म हो जाएगी कोशन नंबर कोशन आपको भर भर के मिलेगा जहां से जितना देखना चाहें जितना पढ़ना चाहेंगे वह भी आपको कम पड़ेगा बस जुरूत होगी थोड़ा सा एक्टिव रहने की है ना तो भारत ड्रोन सकती 2023 प्रदर्शनी किस राच्य में किया जाएगा तो यह सब्सक्बार कि जास्टा जाएं लिखांगे तो यहां पर ध्यान रह्क एस पर रहत के बाहर दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर मंदिर भारत का अक रहा मंदिर का एक चलई कि तीम पे आपके नुवयाक के मंदिर को डिजाइन किया गया है और इसका नाम रखा गया है स्वामी नाराण मंदिर ठीक है यह रिवाध आंगे चलिए तो तीनों को ही याद रखेगा पहला आपका अंकोरवाट का मंदिर कंबोडिया में दूसरा आपके अमेरिका के नुवया साथ कहना है कि आप मिथुन को आसानी से खा जाते हैं सरी मिथुन एक पशू थीक है पशू दिमाघ में कर सकते हैं तो एक हमाली चेतरों में रहने जबड़ा जिसका नाम मिथं रखा गया है और यहां महीं है आराम सिखाऊ कोई दिकट नहीं है ठीक बने इistes है अगला कुछन है कि आई तू आई तू? यू टू? तो समूह ने हाली में सेयुक तंतरिक्ष उद्व्दम की घोषना की है एक इत्मे से कॉन सा देश नेिकिस एक अ Issन में से देश ऑजो की 2का सधश्य देश नहीं है बताओ यह कोशन आ चुका है आई टू यूटू सम्मिट से कोशन पूछा जा चुका है ब्रोकेन हाट कहां पर है अभी वो टेस्ट लगा रहे थे बड़े परशान थे मैडम यह वाला सम्मिट पढ़ाया था आपने लेकिन आया नहीं हमको तो हम बोले ठीक है पढ़ करें एक भर जड़ा जटका था लेकिन क्या करें गें है रहता है कही बार हमने उनको हराया है पूरे वूल्ट कुप पर देख लिजए एक बड़ी गर्व की बात है कि हमने पूरे वोल्ट कुप में बयातरी प्रोशन किया अफ्टलिया को से मजबूर कर दिया था कि जीते या नहीं वह तो लख की बात थी यार ठीक है छोड़ो उबर जो उच्छी से आपके आंसर आना शुरू हो चुके हैं कहां पर तो यह देश नहीं है आपका इंडोनेशिया बाकी इसराइल इंडिया अमेरिका और आपका एक यू करके सथ ब्रिटीन सम्थिंग वह आपके लुझता हमगे नामक सैन सैने भ्यास में 19 संस्क्राण कहां पर हुआ मैंने कहा था यूद्धा-भ्यास किसके बीच होता है भारत और अमेर्का के बीच में तो यह हुआ है भारत और अमेरिका के बीच में ठीक है यह रिवाट आगे चली अग्यांदATION में हुआनक नगद ins बराक उबामा की जो फर्स लेडी है उनकी वाइफ है वह भी टॉप हंड़िट की लस्ट में शामिल है इस बार के तो यह वाला कोशन बता कि बराक नामक अत्याधूनिक यूदर टैंक किस देश के दौरा लॉंच किया गया है तो लॉंच हुआ है इजराइल के दौरा अभी अपनी सहने सक्तियों को काफी बढ़ावा दे रहा है अभी इजरायल ने एक बहुत बड़ा जो ट्रॉन होता ना एंट्री ड्रॉन सिस्टम उसको लॉंच किया अमेरिका की हल्प से जो की अमेरिका की ड्रोन सिस्टम को टक्कर दे रहा है उसके बाद भारत ने स्पेंस और द्रोन खरीदा है और अब स्वादेशी रूप से द्रोन का निर्माण कर रहा हमारा भारत लेकिन यहां पर बात करें बराग नामक युद्ध टैंक मिसाइल युद्ध टैंक युद्ध टैंक की तो किसे लॉंच किया आपके इसराइल ने ठीक है यही बात आंगे देखू यहां पर उत्तर प्रदेश दे देते तो कहीं लोग उत्तर प्रदेश ही ठीक करते हैं कि नहीं बताओ मचली जल की रानी है जीवन उसका पानी है हाँ जी तो विश्वनात घाट कहां पर है हाँ सेशन को शेर और लाइक करते हुँ चलेगा देखे लाइब की संख्या कित्ती है अदो एक लाइक भी नहीं कर सकते बताओ मैडम यहां चिला चिला एकदम परिशान है लोग लाइक तक नहीं कर सकते हाँ जी तो विश्वनात खाट हमारे भारत के असाम मैस्तित है ठीक और सवसिक परटक राज के तौपे केरल को चुना गया है इसको ध्यान रखिएगा ठीक है आंगे चलिए और सबसे ज़्यादा घाटों का सहर है पूरे भारत में सब ज़्यादा घाट किसके पास है तो है वारण अश्य के पास करीब 82 से ज़्यादा घाट है वाहां पर है अगला कोशन है भारत क्रिकेट ने भारत क्रिकेट ने सभी फॉर्मेट में नंबर वन बनने वाली कौन सी टीम बन गई है तो भारती क्रिकेट टीम हमारे ICC के सभी फॉर्मेट में नंबर वन बनने वाली कौन सी टीम बनी है तो यह बनी है आपकी क्या कहते है इसका अंसर अच्छा ठीक है हाँ पहला अरे यहां पर दूसरा होगा ना की पहला होगा हाँ ठीक है दूसरा है ना की पहला है आगे देखो पहले वेसे ऑस्ट्रेलिया थी फिर भारत था उसके बाद कुई कोई दूसरा देश था तो यहां पर इसको ध्यान रखना ठीक है अगला देखो पहली है अब पहली बन गई है ओडिया की रैंकिंग में भारत ने सारे देशों को पीछे चोड़ा अभी जो पिछले महीने नहीं हाँ इसी महीने जो रैंकिंग आई है उसे भारती टीम पहली है यह पहला पुराना कोशने कुछ महीने पुराना है इसमें दूसरी थी ठीक है अब हमारी भारती टीम पहले पर है बेकुल अगला देखो अगला कोशने की प्रधान मंतरी द्वारा उत्तर प्रदेश की किस स्थान पर अंतराश्टी क्रिक्ट स्टेडियम के अधार शिला र और निल अग्रवल क्रिक्ट स्टेडियम राजर्स्थान अब यहां पर कुछन पूच रहा है कि भारत प्रिधान मंत्री के द्वारा उत्ता प्रदेश के के इस यहां पर स्थान भी मेंशन किया है इसलिए आंसे कलब मत करना उत्तर प्रदेश के कि इस स्थान पर अंतराश्ची क्रिकेटे स्टेडियम के अधार शिला रखी गई है अभी आपने की क्रिकेटे स्टेडियम देखा होगा जिसके आकृती डमरू के समान है हना और भगवान श अब जो रैंकिंग आई है उसमें भारती टीम हमारी पहले नंबर पर देखें तो अभी ना जो डमरू की आकार चंदरमा की आकरिती का जो स्टेडियम बनके तैयार हुए उत्तर प्रदेश में बनना है अभी आधार शिला रखी गई है और यह हैं आपके वारण शी में ठी चिन तंदुलकर जी और कपिल देव जी जितने भी जो फेमस क्रिकेटर हैं सब ही यहां पर आये हुए थे मोधी जी ने इसका उद्गाटन मदब की आधार शिला रखी इसकी आंगे देखो अगला कोशन आपका कि वेस्टन लेन यह किताब इंपॉर्टेंट होगी वेस्ट अपना नाम नहीं लिखना पता चले हमीं नहीं लिखी है गुड मॉर्निंग यह देख लो आज क्लास थी भूल गए थे बताते हैं भूल जाओ फिर बांकी की कोशन खुदी पढ़ने पढ़ेंगे भूल जाओ ठीक है वेकूल उत्तन हाँ जी तो वेस्टन लेन यह किताब क कि अधों की सूची में भारत कि स्थान पर है तो व्यांध की ranking कौन सी है तो भारत हमारा पहले नंबर पर पहले हम क्रिप्टो करैंसे लेकिन बाद में हमने इसके लिए थोड़ा सा अभियान चेड़ा और हमने इसको डॉप्ट कर लिया है ठीक है अगला कोशन है टाइम पत्रिका टाइम पत्रिका की दा वर्ल्ड बेस्ट कंपनी दोजारतेईस की सूची में किस भारती कंपनी को प्रतिष्टत स्थान हाशल किय तो कौन सी कंपनी पहले नंबर पर है आपके टाइम पत्रिका की दा बेस्ट कंपनी दोजारतेईस की लिस्त में इसा पता है यह तो टाटा होगी यह तो आपकी रिलाइंस होगी हाना टाटा यह रिलाइंस क्या कहते हो देखो आंसर आना शुरू हो गया एक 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 लेकिन यहां पे आपकी Right now और It just 31 के सांदार क्रियानवन के राजभाषा किरती पुरुषकार से समानित किया गया है तो राजभाषा किरती पुरुषकार यह मिला है कैक को हमारे नियंटरा क borrowed महालेखा परिक्षक कैग को ठीक है कंट्रोलर और्डिटर जनरल ऑफ इंडिया गिरिश्चंद्र मूर्मूजी आंगे चलिए अगला कुश्चन है कि मिस यूनिवर्स पाकिस्तान 2023 का वार्ड किसने जीता है यहां पर बड़ी मज़ेदार बात थी यहां पर जैसे हमारे भारत से कोई लड़की अगर मिस यूनिवर्स या फिर मिस वर्ल्ट मिस इंडिया का खिताब जीती है हमें यहां पर क्या हुआ कि मात्ब मिस यूनिवर्स पाकिसतान बनी तो भाई उनको बोला जा रहे तुम पूछ की किससे गयते कैस किसकी हिम्मत हुए आसे भेजने की तुम ग पहले बताओ किसे पूछ के गयते हैं अगला कोशन है कि अभी हाली में महाराज सरकार के द्वारा उश्मानाबाद का नाम बदल करके क्या रखा गया है पीडियोफ अभी अप्लोट कर देंगे जैसी दाइस कोशन कंप्लीट होगे मैं पीडियोफ यहीं पर बनाऊंगी और आ महाराज का औरंगाबास सहर अब जाना जाएगा चैत्रपती संभाजी नगर के नाम से यह भी ध्यान रखेगा औरंग जीव अब एपी जब्दूर कलाम लिन बन जाएगा अगला देखो अगला कुशन है कि नम्कित मैं से कि श्रेणी में भारती सूथ करता हूं कि टीम ने 2023 में आई जी नोबल पुरुषकार जीता है अब यहां पर मेरी बात ध्यान से सुनना अभी हमने नोबल अवार्ड देखा था नोबल अवार्ड छे छेत्रों में दिया जाता है स्वीडन की गर्मेंट देती वह अलग है यह ऐसे साइंटिस्टों को दिया जाता है जो कि ऐस इसे प्रोड़क्त बनाते हैं जिसको देखते हैं और आपको बेनेफिट भी होता है तो यह ऐसे वह ग्यानिकों को देते हैं किसे मिला है आई जी नोबल अवार्ड तो यह दिया गया है आपके कंप्यूटर इंजिनरिंग के छेत्र वाले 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 ठीक है तो यह इसको हां तो अमेरिका की यूजीन सहर में आयोजित द्यामिल लीग 2023 के फाइनल में किसे पैले स्थान प्राप्त किया तो यह पैले स्थान मिला है जैकब वाड़ लेच को ठीक है जेके वाड़ लेच को ऐसा करके आगे देखो अगला कुशने की अगला कुशने की किसे भारती प अगला कुछ ने कि भारती प्रितिश पर्दा आयो के नए सदश के तौपे किसकी नियुक्ति हुई है नियुक्ति हुई है अनिल अगरवाल की ठीक है अनिल अगरवाल की अगला कोशन है कि अद्वयत वेदांत दर्शन के प्रशिद प्रवक्ता अचार संकर जी के जीवनपद्धारित एकात्म धाम बहन तरहीं है मंदप्र प्रदेश के खंडवा में डबलब होगा ठीक है अगला देखो एशियाई खेल एशियाई खेल 2023 में भारती दल का नेतोत करने के लिए किसे धजवाहक के रूपे नुक्त किया गया है तो एशियाई खेल यह हुए थे एशियन गेम्स जिसे हम कहेंगे चाइना के हुंग जोही में इसमें भारत की रैंकिंग साइद दिवश 2024 के अवशर पर यहां पर 2024 ध्यान रखियेगा 2024 के पर निमखित मैं से किसे मुख अतिथी बनने के लिए निमंत्रण दिया गया है तो 2024 में आने वाले गड़तंत्र दिवश में किस देश के राष्टर कि देश के राष्ट्र पती आपके मुख अतितिपे भारत आए क्या लगता है इमेलवन मैक्रोन सिरिल रामो रामा फोसा जो बाइडेन रिसी सुनक मस्तव एकदम प्रणांसियेशन है ना पढ़ते ही नहीं आता है भगवान हाँ जी जो बाइडेन जो बाइडेन को बुला लो हमको नहीं रहना अमेरिका में बुला लो रहेंगे बारत घूमेंगे हम नहीं जाएंगे अमेरिका इतना गजब दोस्ती चल रही वाई अलग देखो अगला कुस्ट्शन है कि विश्व रिपोर्ट की वार्षिक सवीज़ देशों की रैंकिन के पिल्ली यहां पे रहने कहता है सबसेश्च देश सापसफाई में सूची जारी की जाती जिसमें सबसेश्च देशों की रेंकि में सुझाल Yay .' रहने वाले सहरों पे आपका विया नहीं है और देशों की सूची में और FIBA ठीक है FIBA यह काम करती है बॉसकेट बॉल को लेकर के जैसे FIBA फुट बॉल की बिशुकी सबसे बड़ी एजनसी है वैसे आपकी I.S.S.F को मैंने बताया आप FIBA देख लीजे FIBA है FIBA बॉल को अगनाइज कराने वाली सबसे बड़ी एजनसी है तो इसका बिशुकाब कहां पर हुए था खिताब किस ने जीता है तो जीता है कि सोना पिगल के समुद्र में चला गया अरे कहां कहां एक दम बहुत पीछे जा रहे हो दुबारा क्लास वाइंग करो हाँ ठीक है तो तीन दिसंबर आपके सनातन धर्म दिवश के रुपे किसे गोशित किया कोई और नहीं अमेरिका है अभी एक बहुत बड़ा हिंदू समेलन भी आजित किया गया था जिसमें अमेरिका ने अगवाई की थी और क्या कहते हैं अभी लोगतंत्र समेलन अमेरिका में ह फेकी अधिए नहीं को सब्सक्राइक सब्सक्राइब फिसंब का very million rave stascian certificate दिया गया है कि स्टेशन को यह चिला यह किसी दिया गया यह आपका विजय सथान भी बॉस टेशन लेकिन अभी भी इसकी पीघी सेहित में है अगला कुछ ने निम्लकित मैंसे किस संस्थान के द्वारा भारत में आपके कॉल मनी मार्केट के लेंदेन के लिए सेंटल बैंक डिजिटल करनसी आपके प्रोजेक्ट लॉंच किया गया है किसे लॉंच किया है तो अगर भारत की बात है तो कौन लॉंच कर सकता है हमारा जाहर सी बात है अगर भारत में लॉंच हुआ है तो और भी लॉंच करेगा और अगर विशुस्ते पर लॉंच होता हूं तो वर्ल्ट बैंक लॉंच करता ऐसा करके अभी आर्भी के गवर्नर काफी चर्चा में जिन्हें आपके क्या कहते हैं चेंज में कर अब दावर्ड मिला उसके बाद आपके गवर्नर अब दाइयर का वर्ड तो यह सारे आपके चितने भी गवर्नर हैं उन समय से एक प्लस प्लस रेटिंग किसको दी गई है सक्तिकान दाश जी को अगला देखिए अगला कूश्य ने भारत ने जी-20 सिखर समेलन म बैश्वी के स्थे पर पेट्रोल के साथ एतनौल मिश्रन को कितने प्रतिशत लाने की घोशना की है तभी जब जी-20 में बैठक हुई थी ना उसमें सभी देशों ने मिल करके डिसाइड किया कि हमारे पास जितना भी एतनौल है एतनौल में सरी जितने भी प्रतिशत करना शुरू करेंगे और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए बिहार से कुशन ध्यान रखिएगा कि बिहार की गवर्मेंट ने कहा है कि हमें मक्य के प्रतिशत हाइब्रीड बीजों का इस्तमाल करना है जिसे हम एतनौल को जादा-जादा उत्पादित कर पाएं ठीक ह अगला कुशन है कि सैफ अंडर 16 चैंपेंशिप के फाइनल में भारत ने किस देश को हरा करके जीत हासिल किया है भारत ने किसे हराया है कि सैशन करते हैं चला आज हम 600 भी जा सकते हैं लेकिन बस हम अटके हैं सिर्फ की कुछ ही लोग की कमी है देख सकते हैं लेकिन नहीं हम माने गई नहीं हम जाएंगी नहीं मैडम पढ़ा रहे हैं इसलिए ठीक है तो सैफ अंडर 16 चैंपेंशिप के फाइनल में भारत ने किस इसलिए आपके बंगला देश को अगला देखो है क्या होगा है कि बारव बज़े तक है ना है हां है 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 अ हमसे पूछ रहे हैं कोई कि कब तक क्लास हमारी हमारी बारी कि बार्र वज़ेतक अराम से पढ़ाएंगे तो 184 वा कोशन है कि वन संवन वर्ड वन ग्रिड समेलन कि सहर में आउजित किया गया है तो वन संवन वर्ड वन ग्रिड समेलन का पर हुआ तो यह हुआ है आपके नई दिल्ली में ठीक है नई दिल्ली में ऐसी ना इस ताइम पर बड़े अलग अलग प्रोजेक्ट आ रहे हैं जैसे कि वन आइडी वन अस्टूरेंट ठीक है वन इस्टूरेंं वन आईडी तो यह भारत में सारे स्टूरेंट के लिए लॉँच किया गया एसी आपका वन नीशन वन पर रिजिस्ट्रेशन यह डॉक्ट्टरों के लिए लॉन्च क वन फ्यूचर तो सारे एक नंबर ठीक है साब एक नंबर आंगे चलो अगला कुछ ने बंगस वैली फेस्टिबल का आउजन किसे स्थान पर किया गया है बंगस वैली फेस्टिबल यगर दिन में आठ-ठाट घंटे क्लास लेए आपके आवाज भी ऐसे हो जाएगे लेना शोरू कर दो क्लास लेंगे सबसे हो जाएगा बंगस वैली फेस्टिबल का आउजन पर किया गया है तो बंगस वाली फेस्चिवल आयुज़ित होता आपके जम्मो कश्मीर में वैसे अगर जम्मो कश्मीर आपके आंसर में ना हो तो लट्डाख mes sirette है ठीक है हाँ जम्मो कश्मीर लट्डाख ऐसे करके ऐसी आपका होता है लोसार महुसव लद्दाख वाले छेत में लोसांग महुसव सिक्की में मना जाता है थोड़ा सा सिमिलर साउंड करते हैं लेकिन खतरनाक है आंशर आंगे चली अगला है कि दुनिया का सबसे उच्छा लडाकु हवाई अड़ा किस स्थान पर बनाया गया है तो दुनि अगला कुशन आपका कि वैश्विक जैव इधन गट बंधन का शुबारंब किसके द्वारा किया गया अब देख लीजे मतलब मुस्किय से 40-50 लोग और चेहेंगे दनाब 600 हो जाएंगे दब आज रिकॉर्ड काइम कर देंगे लेकिन नहीं लोग सुनते हैं नहीं गट बंधन का शुबारंब किस से किया यह किया है आपके नरेंद्र मूदी जी ने तो जब भी कोई बड़ा इवेंट होता ना तो उनको आप टिक कर से तुक्का मारें इनका नाम बड़ा काम आता है आंगे चलिए वैसे भी काम आते है अगला कोईशन है कि जी ट्वंटी दोजार चौबिस की अध्यक्षता भारत से ब्राजील को सौपी गई है ब्राजील के राष्ट्रबती का नाम बताएए यह बहतरीन कोईशन है मतब यह भी कोईशन फिक्स है जो पूछा जा सकता है देखिए अगर जी ट्वंटी के अंत लगजर को सेहना होगी आपके ब्राजील में त्यूंबर के घ्ल्र में नाम द annatBR Papapati का नाम क्या यह जरूर जरूर ध्यान रिख्येंगा यहां के रास्टपति का नाम क्या है तुनका नाम है लुईश इनासियो लूलादी सिल्वा ठीक है लूलादी सिल्वा इनका नाम जरूर जरूर धान रखेगा ठीक है आगे चलिए अगले कुशन वर्ष 2022 के लिए कितने वग्यानिकों का चैन सांती सरूप भटनागर पुरु पुरुष्कार कितने वग्यानिकों को दिया चाहेगा है फिर मजाक हर बात में मजाक कर देते हैं विचारी इतना अच्छा नाम रखें क्यों ऐसे बोलते हो थर्टी नाइंथ नंबर के देख लो हाजी तो सांती शुरूप भटनागर पुरुष्कार किसे मिला है यह मिला ह है आपके बारा बग्यानिकों को ठीक है इसके लावा मेरी बातों का बुरा मत माना कई बार मजाक में इसलिए भी थोड़ा हस्ते मजाक करते हो चलती हूं क्योंकि इतना सीरेस हो के पढ़ेंगे ना सब दिमाग के उपर जाएगा खाली मैं कोशनान से बता दूंगी आप प अगला कुशन है कि भारत के पहले भूमिगर तर ट्रांस्वामर का नावरण किस सेर में किया जाएगा अभी हम सुनते थे कि ट्रांस्वामर ट्रांसार में आग लग गई बिजली के तार यहां वहां प्यल गये अगर जमीन में अगर ऐसा कुछ हुआ तो फिर जब पूरी जमीन में बिजली एकदम फैल जाएगे फिर क्या करेंगे गिली मिट्टी में अगर तार और फैले तो पर उसका ध्यान रखा जाएगा ऐसे नहीं फैलेगा करेंट यह बचाने के लिए भी किया गया है तो अब ट्रांस्वामर रोडों के उपर ना बनके जमीन के अंदर स् लेकिन अब हम समुद्र के नीचे समुद्र के गहराई के तल पर एक रोड बनाने की शुरुआत कर दिये हैं हम भूमिगत सबसे गहराई पर नदियों के नीचे मेट्र बनाने की शुरुआत कर दिये हैं हाना चाइना बाबा तो हवा में उनने की शुरुआत कर दिये हैं त तो अपने अपने अविश्कार देख लो तो अगला कूशन है कि मद्धप्रदेश के किस स्थान पर इस्टेट मीडिया सेंटर का निर्माण किया जाएगा तो यह थोड़ा सा क्या कहते हैं यह वाला कूशन आप स्किप कर सकते हो ठीक है अगला देखो अगला कूशन है भारत जो एक तरीके से तुकडी है यहां पर आकर के शो प्रदर्शित की थी उसने आंगे देखिए अच्छा कोशन है अगला कूशन है कि सीमा सडक सुरक्षा संगठन सीमा सडक सुरक्षा संगठन के 28 महानिदेशक के तौपक किसे नुक्त किया गया है तो बॉर्डर रोट और्गनाइजेशन के 28 महानिदेशक कौन बने हैं कैलाश राणा जी आपके राजीव महता आपके रोहन दीप सिंग या रघू श्री निवाश क्या लगता है बताएए चाय पीलें मेरे सामने जब भी चाय का नाम आता है मुझे क्रील यादाती है मैं एक दम मुझे फून चलाना आता भी नहीं था तब मैंने क्रील रेखी थी पीलो जब भी चाय पीलें अब आता है अद्व चाय पीलो इसका आंसर दे रहे हो इसका रघू रगू श्री निवाश ठीक है रगू श्री निवाश यह भी रो के अठाइस में माने देशक बने हैं है हेड़कॉर्टर की बात करें तो चैवासम राइफल्स हो चैवापका CRPF हो CAPF O ITBP हो इन सब के हेड़कॉर्टर कहां पे हैं आपके नई दिल्ली में ठीक है और ग्रह मंत्राली ने ओपरेट करता है ध्यान रखेगा आंगे चलो और अभी हमने बियारों को लेकर के कोशन पढ नहीं मिला है यह बताना है हाँ जी चाए पिलो तो बहुतिकी में 23 का नूबल वार्ड इनमें से किसे नहीं मिला है तो नहीं मिला है आपके कातलिन कारिकों को ठीक है कातलिन कारिकों को वहीं अगर बात करें फेरी क्रूज की आपके पियरे एगोस्तिनी की एली एल हुलियर कि इन्हें दिया गया है आपके बहत की का Novel Award यहां पर मैंने अलग से Mention किया था वैसे साथ रिपलेस कर दिया बट मैंने अलग से रखा था सारे जितने भी Novel Award भी जेता है उन सब के नम सब कहला करते हैं करेंट पर के बाद ना कल कल पर सो करेंट के बाद एक छोटास इवेंट लेंगे जिसमें हम 2023 में जितने भी नोवल अवाड दिये गए हैं उन पर बात करेंगे और उनको याद कैसे करने उसकी छोटी सी ट्रिक भी देखेंगे कि हम कैसे इनको एक एक थियोरी फॉर्म में या फिर रिलेट करते हुए शौट ट्रिक के कि प्रिश्थित ग्लोबल इंडियन अवार्ड पाने वाली पहली मैला कौन है इसमें था कि नहीं मिला है ठीक है नहीं दिया गया है केतलिन कारिकों को नहीं दिया गया ऐसा यहां पर भौत की कहना कि रसायन का पूछ रहा है अगला कुशन है कि प्रतिष्थित ग्लोबल इंडियन अवार्ड पाने वाली पहली महिला कौन है इनका नाम है सुधा मूर्ति ठीक है सुधा मूर्ति तो सुधा मूर्ति किताबें ब लगातार भी घग उसके बाद आपका भी कश्मीर के k यह आपकी जमूकरें कि एक बकरी है उसके जो दाड़ी के बाल होते हैं उसे हम पस्मीना कहते हैं उसके दाड़ी के बालों से फिर इससे बनाया जाता है अगला question है कि 27 विश्व सड़क कांग्रेस का आज़न कहां पर किया गया था मुवाइल कॉंग्रेस की बात आए वह जरूर पूछता है वहां की यह नहीं पूछता तो विश्व सड़क कॉंग्रेस 27 कहां पर हुआ यह हुआ आपके चिक गड़ राज में आप इसे स्किप कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है एक सो निन्याववज देखिए एस वह है कि भारत के बाद नमलखत में से किस देश में भी रहाओ अमेटिकर इंग्लेंड के संसत के सामने वसे महात्मा गांदी जी की मूर्ती लगी हुए है ना यादे की नहीं हाँ जी तो यह दोशो कोश्वाग दोसो दोसो नंबर का कोश्चन आपका बढ़ाई हो आप सभी लोग को आदे गंटें पचास कोश्चन अभी और करने उसके बाद आपकी सभी लोग ने दोसो कोश्चन पार किये हैं वेरी गुड बेरी गुड मतलब जोड़दार तालिया अपने लिए आप जा सकते हैं हां ना हां जी दोसे एकवा कोश्चन है सिर्फ और सिर्फ हमें आंगे पचास कोश्चन करने हैं दना आपकी क्लास खतम पूरी छुट्टी दुभारा मून ही दिखाएं गे तो निम्कित मैंसे कि इस स्थान में भारत के पहले सोलर रूफ साइकलिंग कर निरमाड किया गया है यहां पर पता क्या है क्या ही महान काम हुआ है लेकिन पता किया की जैसें साइकल चलाने के लिए पनाए जाते से अब्त ही तक ट्रेक यहां पर से तो आगप सारी चीज अब क्या हुआ है कि जितने भी के कहां के आपके है रभवाद में माल यह आपका साइक्लिंग ट्रेक इस रास्ते के उपर और आपके मदब टीन लगा करके उसके उपर सोलर पैनल बना दिया है और भारत का पहला हो गया है तो भारत के पहले सोलर रूफ साइक्लिंग ट्रेक का उद्गाटन कहां पर हुआ थैदराबाद में आंगे चलिए अगला कूश्य ने आपका कि सेयुक्तराष्ट के 78 वी जनर अगला है कि मोहमध मोईजू को निम्लकित में से किस देश के नए राश्टरपती के रूप में चुना है यह कोशन भी आप सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो चुने गया है माल्दिव के ठीक है हाजी माल्दिव के माल्दिव जाने में आपके एक एक बार एक पूरी ट्रिप आपको धाई से तीन लाग संतिंग का पड़ेगी इससे अच्छे तो घर बन बाले आंगे चलो अगला कुशन है कि भारत और किस देश के बीच हाली में सेंगापूर नामक मिलिटरी एक्सरसाइज का तीसजा सोular किया गया तो भारत और किस देश के बीच में में सिंगापूर यहां पर जीट में नागे होता है उड़ा उसी पTON पार्टीस्पेट करते हैं इक ही ही टाइप के कोस्षिन होते हैं चिनों को याद रखना in for सकतर्ष भरत और श्रीलंका भारत श्रीलंक थाइलनी और रोजमका ठीक है अगला कुशन के स्कॉस्टी पुरुषकाट 2023 में चुनी जाने वाली नर्गिस मुहम्मधी तो यह किस देश से समंधित है नर्गिस मुहम्मधी बहुत सारे वच्चे एकदम सुरू से हैं 9 बजे से इस ते लाभी तक वो लगा तार पढ़ रहे हैं अगर कोई उपलब्धी है न तो यह आप ही लोगों जो यहां पर भी हैं मेरे साथ मुझे ऐसा लग रहे हैं जिसे आज पता नहीं क्या हो गया है मैं अंदर से बहुत खु मुझे बहुत टाइम बाद इतनी खुशी हुई है आप लोग के कारण थैंक्यू हाँ जी तो सानुबल सांती पुरुषकार यह 2023 में दिया गया है आपके नर्गिस मुहमधी को कहां की है तो यह आपके इरान की ठीक है कहां की है इरान की इनका नाम जरूर ध्यान रखेगा इरान की और अभी भी यह जेल की थोड़ा सा दिक्कत है इनके साथ हाना आगे चलिए महिला दिकार की बात करती ना इसलिए अगला कूश है ने कि इतना से किसके साथ वीर सिवाजी के बाग नख को भारत लाने के लिए समझाओता किया गया है देख लीजे कि यह भी दिन है मतलब अपने ही देश के भारती वीर सपूत उन ही का सामान और हम दूसरे देशों से लीज पे ले रहे हैं बताइए जबकि वो चुरा के लेके गया थे बट फिर भी यहां पे हमने इंगलेंड के साथ साइं किया है कि हम आपको पैसे देंगे पर तीन महीने तक का आप हमें यह जो बागनक है उसे लीज पे दे दो हम भारत ले जाएंगे और इसको जनता को दिखाएंगे कि हमारे च्छतरपती सिवाजी महराज क्या बागनक है हाना योदिके समय इसका इसका इसा करके तो बागनक हाथों में पहना जाता है कुछ ऐसा स्ट्रक्शर होता है इसका है इसा करके और यहां पर आपके नाखून टाइप की संद्रचना होती है ऐसे करके मारते दम मुझ फूट जाता है हांगे चलो अगला कुश्चन है कि नमगीत में से किस तीम ने हाली में आयुजित किये गए इरानी कप दोजार तेश्वाबस का खिताब जीता है यह कोश्च जीता है सेश भारत ने सेश भारत टीम का नाम है ना कि भारत का है तो इरानी कप क्रिकेट से समंदित है और जीता है सेश भारत ने अगला देखिए तो 208 वा कूश्चन है कि नयाइक सेवाओं में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जिसे हम EWS कहते हैं एकोनोमिक विकर सक् प्रतिशत का अरक्षण देने की घोश्टा किस राज ने की है तो ऐसे EWS की EWS का प्रवधान तो 2020 से ही आ चुका है इसके लिए अमेंडमेंट भी हुए हैं बट किस राज ने शुरू किया है तो यह आपका भिहार तो आरक्षण की अंतगत जैसे EWS हमने अलग से लाया यहा लिट्रेचर फेस्टिबल 2023 कायोजन किया है तो निव लिट्रेचर फेस्टिबल 2023 कहां पर मनाया गया है यह इतना इंपॉर्टन नहीं हुगा बट फिर भी एक बार देख लीजे यह हुआ है करनाटक में ठीक है आप इससे स्किप कर सकते हैं अगला देखो या की चूर्पी आपूर्टो याग चूर्पी याग चूर्पी किस राज्जी से समंदित है जैसे ल कुछ मिला है ऐसी या चूर्पी ठीक है यह कहां और आप यह पको शूर यह एक है इक समान है इसके तोड़ी सी कन्फ्यूजन लेकिन अब ही हमने पीछ्य ही एक वह देखा था मितन और मि गोशिद किया और साथ वह थोड़ा सा रिलेट करके लगा अगला कुछ नहीं अगला कुछ नहीं पैसिए पैसिफिक इंटिट्यूशनल फॉर ब्रॉड कास्टिंग डबलमेंट जिसे हम अध्यक्ष बने हैं भारत के लिए भारत को अध्यक्षता दी गई है इंडिया पैसिफिक इंस्टूशन फॉर ब्रॉड कास्टिंग के अगला देखें अगला कुछ नहीं कि भारत द्वारा हाली में अजित 19 वे एशियाई खिलों में कितने शुनपदिक जीते गए हैं तो व हमने वह जीते हैं मेडल जीते हैं टोटल अगर वहीं एशियाई पैराखेलों की बात की जाए तो भारत ने 111 पदक जीते हैं ठीक आंगे देखिए अगले कोशन है कि अर्थसास के नोबल पुरुषकार के लिए किसे चुना है 2023 में यह भी इंपॉर्टन कोशन होगा नोब महिन के गोल्ड है उनको भी आप याद कर सकते हैं क्लाउडिया गोल्डियां ठीक है क्लावडिया गोल्डियां आगे देखिए अगला कुश चने की परिवहन बिभाग की द्वारा जारी हालिया आंकड़ों के अनुसार इच आलान इच आलान से राजश्श्य वाशूली कर लेकिन बिहार को इसमें कौन सी रैंकिंग प्राप्त हुई है तो बिहार आपका पांचवे नंबर पर है इचलान को लेकर करके इचलान पता कैसे करता है जैसे हम नहीं एकदम मस्ती में रहता हैं फुर से उड़ जाता हैं गाड़ी चला एकदम 120 की स्पीड से तो उस ताइम आपके सडकों के किनारे या फिर जहां पर बड़े-बड़े पूस्टर नहीं लगे रहता है वहां पर पे कैमरे फिट होते हैं वो एक स्पीड को मेज़र करते हैं उसके बाद आपके प्लेट नंबर को देखेंगे मेज़ा करेंगे और आपके घर चलान बेज देंगे अब होती बिहार में जीविका योजना की शुरूआत बताओ है कि हाजी अब गला जवाब दे रहा हमारा थोड़ें खासना शुरू करेंगे और फिर खांसते खांसते बोलें आप नहीं हो रहा है बंद कर दो ठीक है लेकिन 215 कोशन हो चुके हैं सिफ 15 कोशन 15 कोशन कहा है पचास क कोशन तक जाना लेकिन देखते हैं कहां तक होता है ठीक है तो जीविका मिशन की शुरूआत कर भूई थी आपके 2006 में सोलवा देखिए दोसों सोलवा कोशन है कि बिहार राज जी खादी एवं ग्रमुतियों बोर्ड की और से खादी मेले कायोजन कहां पर होगा तो बिहार पूरे लिस्ट यहां पर दिये हुए है कि बहुत की का नोबल किसे मिला है रसायन का किसे मिला है साहित का किसे मिला है सांती का किसे मिला है सारे नोबल इसमें शामिल है मैंने जानबूच के से पेश्ट किया था थोड़ा इदर उदर हो गया ठीक है तो इसको एक बार देख सांती का नर्गिस्त मुहम्मदी को साहित का जॉन फांसे को और आपके बाकी उपर के इनको देख लिए पीडिया डाउनलोड करके अगला देखो अगला है कि किस देश के राष्ट पती हैं जो हाली में भारत की आत्रा पर आये हैं तो भारत की आत्रा में आपके सामिया ठीक ह ठीक है छोड़ो स्किप कर देना अगला है दभूक आफ लाइफ एक यह किताब इंपॉर्टोंट होगी दभूक ओफ लाइफ किस ने लिखी है तो किताब लिखी है आपके बिवाएक अगमीोत्रीने और डगस्मीर फारे प्रीस का कि वो त था सबको पता होगा और विवेक अग्मी होत्री को उसके किताब के लिए आपके कबीर सम्मान से भी सम्मानित किया गया है ठीक है आंगे देखें अगला कुछ ने कि भी हाली में अमेरिका के किस स्थान पर पहला गांधी म्यूजियम उपन किया जाएगा तो अमेरिका के किस स्थान पर महात्मा गांधी म्यूजियम शुरू किया गया है कहां पर हुआ है तो यह शुरू हुआ है हूस्टन में ठीक है हूस्टन में अब ना जो बाकी के कोश्चन है आप लोग वो कर लेना लेकिन उससे पहले मैं आपके पीडिएफ का जुगार कर द लेगा दूसरे क्लास हो जाएंगे और पीडिएफ नहीं ले पाएंगे तो तुरंथ देखिए आपका पीडिएफ कहां तक जाता है फटाक से कोई आ जाए है सब लोग पीडिएफ लेके जाना अभी बस दो मिनेट रूप जो पीडिएफ लेके जाना इसको डानलूड होने में टाइम लगे या बिहार के करेंडिफर की पीडिएफ मेरे सामने हैं सर मैंना अभी आपको पीडिएफ दे रहे हूं इसे पिन कर देंगे आप इस चैनल लाइव है नो चैनल लाइव है वाइव करना पड़ेगा वो नहीं कर सकती में टेलिग्रम कर करते हूं कहां से करना है यह पीडियो डानलोड है बस दो सेकेंड लाइव है यह से मेरे करते हैं यह बस दो सेकेंड लाइव है है यह से हो जाएगा है हां बताई क्या से करना है लिंक हो चुगा है लिंक नहीं बना है अच्छा ठीक है तो बस दो सेकेंड मैं भी वह कर देती हूं आप लोग पीडियाफ लेके जाएए पीडियाफ लेके जाएए ठीक है बड़ी लंबी फाइल यार हाँ जी हाँ जी बस यए फाइल आगी दो सगेंड बचो अगर नई पी होता तो जैसे आपकी कलास खट्म होगी आपकी ख़ट होने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर जहां पर चैट बॉक्स होता ना वहां पर आपकी क्लास की जो लिंक है वो पिन हो जाएगी थोड़ी देर के लिए लब की आधे घंटे समतिंग का वहां से जाकर कि आप तुरंत डाउनलोड कर पाएंगे तो परिशान मत होएगा वह मै मैं यह मेल कर देती हूं कि सेंट फाइल कि मेल कि यह लिजे तो आपकी जो फाइल है वह आप तक पहुंच जाएगी अभी अगर पांच मेंट रुखते हैं तो आपकी फाइल आपकी चैट बॉक्स की उपर पिन हो जाएगी आप वहां से तुरंत डाउनलोड कर लिजेगा बस मैंने मेल कर दिया है वह एक है को जलदी आपकी पाइल है वह कुछ ही मिनट के अंदर कर देंगे टो एक काम करते हैं जब तक हम बां की कोषन कर लेता हैं यह भी अचछा वो है कि जब तक वो फाइल आपन हो रही है हम अपनी कोषन कर लेता है नहीं ठीक है तो पढ़ात और हम यहां पे थे कि अमेरिका पहला गांधी म्यूजियum कहां पे उपन हुआ आपकी हूस्टन में आगए देखो अगला था आपका 120 के बार्त चोवन भारती अंतराश्ची महाहो सब्सक्राइब कि सिराध में हुआ है तो चोवन भारती इंतराश्य फिल्म महोसा का आजन हुआ है आपके गोवा में ठीक है और अभी गोवा में बहुत जादा चर्चा में अब अपने गोवा को लास्ट वाले उसमें कोशन में भी देखा था और अभी भी लगातार चर्चा में तीन से चार इविंट ऐसे हैं जो कि गोवा में स्थान पर है अगले आपका के कि किस स्थान पर भारत के पहले Online को शुरू किया गया है काँ पर हुआ है कि अगो क्या रीचा क्या है मैं आपको बता दूंगी तुरह कर पाएंगे थीग हां जी तो भारत के पहले aircraft recovery training school को कहां पर शुरू किया गया यह recovery school open हुई है आपके उद्यपूर में ठीक है उद्यपूर में आगे देखो अगला कुछ इन अंतरास्ट्रिय मुद्रा फंड जिसे हम international monetary fund कहते हैं द्वारा बितवर्ष 2024 के लिए भारत की GDP growth को कितने मंदब की कितने परसेंट बढ़ा करके दिखाए गया है कि 2024 में जो भारत की GDP है वो कितने परसेंट एक्स्ट्रा ग्रोथ पे होगी किते परसेंट ग्रोथ पे होगी तो यह होगी आपकी 6.3 परसेंट ग्रोथ पे ठीक है 6.3 परसेंट ग्रोथ पे आंगे चलिए अगला है कि इंटरनेशनल काउंसिल आफ क्या कहते हैं आर्क्राइब्स कॉंग्रेस ठीक है अब इसे चाहें तो याद करने तो यह स्किप कर दीजा कोई दिक्कत नहीं है यह कहां पर हुई है आपक के अंतरास्ति चात्र देवश वह हमने अभी नवंबर को सेलिब्रेट किया विश्व चात्र देवश मनाया जाता है डॉक्टर एपीज अब्दुलकलाम जी की जेनती को सेलिब्रेट करने के लिए हाना ऐसा करके अगला कूश्यन है अब हम अक्टूबर में आ चुके हैं अ अगला देखिए यह ना मतलब पूरा कॉंबिनेशन है मैंने हर एक एरिया से कल मैंने तीन घंटे बैठ करके इन सारे पर्टिकुलर कोश्चन को अलग-अलग मंत से उठाया है उसके बाद कहीं जाकर के दिखा है तो ऐसे दिन भर अगर एक महीने का देखेंगे ना तीन सो क लिंक है PDF की वह साफ में शुरू हो चुकी आप वहां से क्लिक्क करना थिक है पीडियाफ की नीखिक है वहां से क्लिक करके आप अपन कर सकते हैं अब कर लाए प्लीज मुझे एक बर इन फॉपन हो गई ठीक है वर व्हावट बता दो बार मुझेगं है आपकutes दस मिनट है अभी है ना हजी ओके पीडिया बताओ लिंक हो गई मिल गई पीडियाफ हाँ फटा फट डानलोड कर लो फटा फट डानलोड कर लो हाँ हाँ जैसी हो जा मुझे बता देना थैंक यू सर थैंक यू सू मच अच्छा कोई बात नहीं फटा फट बताओ पीडियार दानलोड होय हो तो बहुत बढ़ए हाँ चबहारत का पहला प्र हीक डिप सकते हैं अब अगडर पीडियाफ डानलोड हो गई हो तो जब तक आप कर रहे हैं तब तक इसका इसका वह देख QUE लो विख शक भरती को लेकर के उनके पास बहतरीन मौका है अलग-अलग कोर्सेश में जोड़ने का तो भाई आप बहुत पहले डान्लोड के बाद यहां पर आसकते हैं यहां पर आके सामने है बिहार शिक्षक भरती की जो डेट है परिक्षा की वुँ को पता ही है इस ताइम पे सबसे ज़रुत होती की हैं तो प्रतिध को थेयां रिखेगा इसके बिहार सिक्षक भरती को से अपने पास मंगा सकते हैं बिना किसी परिशानी के तो इससे पहले यह आपका याची 2.0 आया था यह बैच आपका 14 नॉम्बर से शुरू हुआ था आप इसमें भी इन्रोल हो सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है की बात करें तो सबसे बहतरी होता है आपका बिहार प्राइम टे सारी कोशन आ रहे थे बहुत सारी कोशन नहीं आ रहे थे पीडियाफ आपको मिल रहे आप उसे प्रैक्टिस कर लेंगे लेकिन जब आप टेस्ट लेगाना शुरू करेंगे ना तो सेट आप कॉम्बिनेशन होगा आपके हर एक सब्जिक्ट का जब आपका हिस्ट्री पॉल आपका फ्यूचर इंवेस्ट्मेंट है जितना ज्यादा हो सके टेस्ट लगाए और आपके सेलेक्शन को बहतर बनाएए हना तो आपके किसी भी एक्जाम में हेल्प करेगा सिक्षक भरती में आपका 6-8 हो 9-10 हो 11-12 हो हर एक एक्जाम के लिए आपका प्राइम टेस्ट पै आपका सामिल है मतब इसमें शामिल नहीं है आपके एप में है आची बैच को भी आप जॉइंग कर सकते हैं ठीक है और वहां पर बैट जॉइंग करने के लिए आप कूपन कोड़ Y683 इस्तमाल कर सकते हैं ठीक ओके तो थैंक्यू क्लास थैंक्यू सो मच नहीं दिख रहा है अरे आपके चैट बॉक्स की ऊपर जहां पर आप कमेंट कर रहे हैं उसके जस्ट उपर पीडियाफ की लिंक मेंचन है ब्लू कलर की पट्टी से आप उसे जैसी क्लिक करेंगे ना पट्टी पर क्लिक करने के बाद तो आपके पास पीडियाफ आ जाएगी ऐसा अच्छा रुख जाओ अब ही मैं बिहार के करेंट अफ़े की पीडियाफ भी पिन करवा देती हूं इसमें सिर्फ और से बिहार के करेंट फ़े शामिल होंगे इनको भी डाउनलोड कर लीजेगा लीजे सारा जुगाड कर दिया है थोड़ी देर में बिहार करेंट फ़े की जो पीडियाफ है वो भी आपके क्या कहते हैं जहां से आप चैट बॉक्स में देखेंगे वहां पर पिन हो जाएगी अगले एक घंटे तक पिन रहेगी तेन वह खत्म हो जाएगी तो आप वहां से जा करके अपनी जो पीडियाफ है उसे डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो अभी हम उनको बुला कि बोल देते हैं आपकी पीड तुरंत मेल किया एक पीडियाफ को उसे पिन कर दीजेए अब यहां पर आपका यह सारा बैच वच आपने देखी लिया है आपकी लास है ठीक है तो बच्चों आप ना वहां से जा करके खत्म करते हैं अभी आप क्लास के बाद जा करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लगी उसे आप दाउलोट कर लेना ठीक है लेकिन पीडियाफ आपको मिल जाएगे परशान उने बिल्कुल जरूरत नहीं होगी ठीक है तो थेंक्यू क्लास थेंक्टिस सो मच आपका आपके पास पहुच जाएगी आज के लिए थेंक्यू क्लास थेंक्यू रखना खुश पढ़ते रहना बबाए में देको सुबह साथ बजे और सुबह साथ बजे की क्लास सब को आना कमपोर्सरी है है आए ऐसे कि अब चलता क्यों नहीं है झाल